ज्यादा हमने चलाया एक बैच, वो ऑनलाइन वाला। अभी हम लोग वापस अगेन और एक बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं और वो बैच हम RT से स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है, रेडियोग्राफी टेस्टिंग से, क्योंकि रेडियोग्राफी टेस्टिंग में बहुत सारे चैप्टर है। देखो 19 चैप्टर है टोटल, ये 19 चैप्टर है, तो इसमें ही हमको शायद वो ज्यादा टाइम लग जाएगा, वन मंथ इसी में जाएगा। इससे अच्छा है कि हम लोग पहले इसी को, बड़ा जो चैप्टर है उसी को सब लोगों को फिनिश कर देते हैं RT, और जो लोग RT का लेवल थ्री करना चाहते हैं उसको भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे अभी। किसी को कोई डाउट है तो चैट बॉक्स में डालिए, मेरी आवाज तो शायद अभी आ ही रही है, ठीक है। तो I think मुझे कोई इश्यू नहीं है स्टार्ट करने में, ठीक है। Can we start? Chat box में डालिए प्लीज। ओके, कैमरा नु स्टार्ट करो, camera. Okay okay, let's start again. Welcome my friend everybody. नमस्कार दोस्तों, हम लोग अगेन और एक नया मोड पे जा रहे हैं। रेडियोग्राफी टेस्टिंग का मेथड जो है उसमें लेवल टू और लेवल थ्री का जिसको ट्रेनिंग चाहिए उसके हिसाब से आज हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। चैप्टर नंबर वन है वो है Application Training and Certification. जो लोग नए हैं, जो लोग RT का एग्जामिनेशन करना चाहते हैं, लेवल थ्री या लेवल टू करना चाहते हैं, उसके लिए ये हम लोग नया सेशन खोल रहे हैं। ओके, पहला चैप्टर है Application Training and Certification, तो इसके बारे में हम लोग डेप्थ में जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vishal Dhameliya, welding and NDT service में आपका स्वागत है। हमारा यूट्यूब चैनल है Welding Knowledge, और यहाँ पे दीपेश पटेल का ये नंबर है, यहाँ पे मेरा नंबर है Vishal Dhameliya का, ठीक है। दो दो चार दो छह दो आठ दो दस बराबर है, नंबर तो बराबर डाला है, ठीक है। ओके, दोनों का नंबर यहाँ पे डाला हुआ है। ओके, NDT level two या लेवल थ्री या लेवल वन कितने सब्जेक्ट में होता है? तो मेरे भाई टोटल 16 सब्जेक्ट में होता है, 16 मेथड के अंदर होता है। वो मेथड यहां पे मैंने लिखा है कि भाई qualification and certification of NDT person in accordance with recommendation practice. कौन सा प्रैक्टिस? SNTTC one A जो है वो 2020 आज मार्केट में यही चल रहा है, 2020 लेटेस्ट एडिशन चल रहा है। तो ये जो है उसी के हिसाब से is applicable to each of the following method. तो पहला है हमारा एकॉस्टिक इमिशन टेस्टिंग, उसमें भी लोग level one, level two and level three कर सकते हैं। दूसरा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेस्ट, तीसरा है ग्राउंड पेनेट्रेंट रडार, चौथा है गाइडेड वेव टेस्टिंग, पांचवा है लेसर मेथड टेस्टिंग, छठा है लीक टेस्ट, सातवां है लिक्विड पेनेट्रेंट टेस्ट। यहां पे मैं थोड़ा स्टार करता हूं क्योंकि मोस्ट फेमस है, ठीक है। इसी में लोग ज्यादातर आजकल NDT level टू या लेवल थ्री या लेवल वन करते हैं। Magnetic flux leakage testing, magnetic particle testing नौवां नंबर है, ठीक है। उसके बाद ग्यारह नंबर है माइक्रोवेव टेक्नोलॉजी टेस्टिंग, ग्यारह नंबर न्यूट्रॉन रेडियोग्राफी टेस्टिंग और बारह है रेडियोग्राफी टेस्टिंग, तेरह नंबर है थर्मल इंफ्रारेड टेस्टिंग, चौदह नंबर है अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग और पंद्रह नंबर है वाइब्रेशन और चौथा सोलह नंबर है विजुअल टेस्टिंग। देखो यहाँ पे मैंने स्टार किया है, I think चार और पांच मेथड में स्टार किया है, ठीक है। पांचों पांच मेथड मार्केट में आजकल फेमस है। लोग जनरली ये पांच मेथड में NDT लेवल वन, लेवल टू या लेवल थ्री जनरली करते हैं, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं ये पांच ही मेथड, बाकी कुछ लोग लीक टेस्ट में भी NDT लेवल टू लेवल थ्री करते हैं, कुछ लोग एडी करंट टेस्ट में भी करते हैं, तो ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन आजकल फैब्रिकेशन इंडस्ट्री में ये सोलह में से मैक्स मिनिमम ये पांच मेथड तो आजकल कंपलसरी बन गया है। क्वालिटी फील्ड में भी अगर आपको जाना है तो ये पांच मेथड को जनरली करना चाहिए, लेकिन हमको ये पता होना चाहिए कितने मेथड में NDT लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री होता है, ठीक है। तो ये सब चीज, भाई वॉइस नहीं आ रही है, भाई वॉइस नहीं आ रही है, कुछ लोग कमेंट मार रहे हैं वॉइस नहीं आ रही है, तो मेरा आवाज तो बराबर आ रहा है, प्लीज चैट बॉक्स में कोई एक बंदा डाल दीजिए वॉइस बराबर आ रही है कि नहीं आ रही है। यस आ रही है, ठीक है, thank you very much. Okay, तो यहाँ पे ये सोलह मेथड है। ये कौन बोलता है ऐसा सोलह मेथड, कौन डिसाइड करता है? तो ये मेरे भाई S N T T C one A twenty twenty है, वो भाई साहब लोग बोलते हैं, अमेरिकन लोग जो है उसने ये सब चीज बनाया है, वो लोग बोलते हैं कि ये सोलह मेथड में हम लोगों को करना है। एप्लीकेशन ऑफ रेडियोग्राफी टेस्टिंग, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं एप्लीकेशन। उसका एप्लीकेशन क्या है, इसका जरूरत क्या है? Because of the penetrant and absorption capability of X-ray and gamma rays radiation. तो penetrant capability, penetrant capability मतलब क्या है? Penetrant and absorption ये है क्या? तो मेरे भाई रेडिएशन जहां पे फैलता है वो कुछ कोई भाई सारा नहीं देखता है, वो तो मेटल हो या ह्यूमन बॉडी हो उसमें वो घुस ही जाता है और इफेक्ट करना स्टार्ट करता है। मतलब एब्जॉर्ब करना, हमारी बॉडी जो है रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है और पेनेट्रेंट भी हमारी बॉडी होने देता है। इसका मतलब ये हुआ परमाणु बम समझो एग्जांपल के तौर पे फूटा, यहाँ पे हिरोशिमा नागासाकी में फूटा, तो उसका मतलब क्या हुआ, वहां पे फूटने के बाद जो एनर्जी प्रोड्यूस हुआ उसमें तो लोग मारे ही गए, लेकिन उसका रेडिएशन हुआ और बहुत सारे लोग मर गए। ऐसा रेडिएशन में क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ कि बहुत सारे लोगों को नहीं देखने वाला चीज भी हम लोगों को लग गया, तो इसका मतलब है उसको पेनेट्रेंट हुआ बॉडी के अंदर और एब्जॉर्प्शन हुआ, ये उसका प्रिंसिपल है। तो ऐसा ही प्रिंसिपल हम लोग RT फिल्म के अंदर यूज करने वाले हैं। RT फिल्म के अंदर हम क्या करेंगे, एक मेटल लेंगे, मेटल का वेल्ड जॉइंट है, उसका हमको समझो एग्जांपल के तौर पे हमको RT करना है। समझो ये एक ये ये जॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे ऐसा Welding मारा हुआ एक जॉइंट है, ठीक है, उसमें यहाँ पे हम लोग RT फिल्म लगाएंगे नीचे, यहाँ पे ऊपर सोर्स लगाएंगे, ये सोर्स जो है वो यहाँ पे एक्सरे या गामा ऐसा फेंकेगा और ये फिल्म के अंदर यहाँ पे वो फिल्म बनेगा। फिल्म का है एक्सपोजर पे बाद में होगा। पहले तो ये ये मटेरियल ने क्या किया, पेनेट्रेशन होने दिया, किसको, ये रेडिएशन को, एक्सरे या फिर गामा को, उसको पेनेट्रेट होने दिया। फिर वो मटेरियल ने एब्जॉर्ब भी थोड़ा बहुत किया, थोड़ा बहुत उसने खुद रखा, क्योंकि सबका सिर्फ सौ रुपया आप देंगे, फिर सौ रुपया है वो दूसरे किधर भी आप जाएंगे दूर तक तो टिकट के लिए वो सब देना पड़ेगा, ऐसा पचास रुपया आपका एब्जॉर्ब हो गया समझो, तो आपके पास बचा कितना, पचास रुपया। समझो एग्जाम्पल के तौर पे टिकट आपका साठ रुपए का लगा तो साठ रुपया एब्जॉर्ब हुआ आपका, और पेनेट्रेंट आपने हंड्रेड का हंड्रेड होना मतलब पेनेट्रेंट मतलब ले लिया, हंड्रेड का हंड्रेड ले लिया, लेकिन साठ रुपया एब्जॉर्ब हुआ और चालीस ही बचा, तो वो जो बचा हुआ रेडिएशन है मेरे भाई चालीस रुपए वाला, देखो ये तो एग्जांपल के लिए समझा रहा हूं, ऐसा मत समझने का ये चालीस रुपए की क्या बात कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे वो रेडिएशन थोड़ा बहुत बच गया, वो RT फिल्म के ऊपर पड़ा, और RT फिल्म को फिर हम लोग एक्सपोज करेंगे, उसको हम लोग क्या करेंगे, धोएंगे, फिल्म को धोएंगे, तब हमको उसमें क्या क्या इफेक्ट हुआ, वो जो चालीस रुपया जो टिकट साठ रुपया टिकट में गया, वो टिकट में क्या क्या कांड हुआ, कहां से कहां पहुंचा, वो सब चीज वो यहां पे फिल्म के अंदर दिखाएगा। इसका मतलब कि हमने ऊपर से कुछ एक्सरे को डाला, वो मटेरियल के अंदर एब्जॉर्ब पेनेट्रेंट हुआ, पेनेट्रेंट तो पूरा हुआ, लेकिन एब्जॉर्ब की वजह से कुछ ही नीचे आ सका फिल्म के अंदर। वो जो कुछ चीज नीचे फिल्म के अंदर आया वो फिल्म को लेटेंट इमेज जनरेट करेगा। क्या करेगा, लेटेंट इमेज। लेटेंट इमेज का मतलब क्या है, तो मेरे भाई वो पसार हुआ, ये मेटल के अंदर से पास हुआ, और मेटल के अंदर क्या क्या देखा उसने, वो सब चीज देखा हुआ वो फिल्म के अंदर भी गिराएगा, और फिर वो फिल्म को हमको धोएंगे तो हमको दिखेगा कि भाई वो रेडिएशन में क्या क्या हुआ, उसने कितना रास्ता जो पास किया, उसने वो रास्ते से रास्ते में क्या क्या देखा, वो सब चीज फिल्म के अंदर गिरेगा, तो उसको बोलते हैं लेटेंट इमेज बनना। तो वो फिल्म के अंदर लेटेस्ट इमेज बनता है। अभी भी कुछ लोग बोल रहे हैं साउंड प्रॉब्लम है, तो भाई नेट आप चेक करिए। बाकी सबटाइटल कैसे बंद करें, रिपीट अगेन। ओके भाई, सबटाइटल में नीचे थ्री डॉट है, देखो आप वेबेक्स में थ्री डॉट है, एक क्रॉस एकदम रेड कलर का है ना, उसके बगल में थ्री डॉट है, वो थ्री डॉट के अंदर जाना है आपको। उसमें एक जनरल एंड एडवांस दो ऑप्शन है, उसमें आपको जनरल में जाना है और सॉरी एडवांस में जाना है, और वेबेक्स असिस्टेंट करके ऑप्शन है, वो वेबेक्स असिस्टेंट में जाना है, और दूसरा ऑप्शन है वो क्लोज कर देना है, ठीक है। रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग हमारा नहीं था तो क्या था इस, ठीक है। तो इसका मतलब ये है मेरे भाई कि पेनेट्रेंट हुआ, एब्जॉर्ब हुआ किसके अंदर, मेटल के अंदर, और एक्सरे और gamma ray radiation. Okay, radiography is use to test the variety of product such as, देखो RADIOGRAPHY TEST है ना, बहुत सारे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में यूज होता है मेरे भाई। तो क्या है, वेल्ड, कास्टिंग, फोर्जिंग, फैब्रिकेशन, ये सब चीज में हम लोग RT चेक करते हैं। और जब हम RT चेक करते हैं तो फिर हम लोगों को पता चलता है कि मटेरियल में क्या क्या कांड हो गया, क्या प्रॉब्लम हो गया, कहाँ पोरोसिटी आया, कहाँ पिन होल आया, कहाँ पे क्या चीज आया, वो सब चीज हमको कहाँ पता चलेगा। वेल्ड मेटल का जब चेक करेंगे ना RT, तब कास्टिंग का चेक करेंगे तब, फोर्जिंग का या फैब्रिकेशन का, वो सब काम RADIOGRAPHY TEST कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, Radiography testing is one of the primary non-destructive testing method used in today. तो आजकल मेरे भाई मॉडर्न जमाने में ये सबसे ज्यादा RADIOGRAPHY टेस्टिंग यूज होता है। और RADIOGRAPHY टेस्टिंग यूज होने का रीजन ये है क्योंकि बहुत अच्छा मेथड है और एकदम परमानेंट इमेज जनरेट करता है, ठीक है। हाँ, एक थोड़ा सेफ्टी का लोचा लापसी है, वो सेफ्टी को अगर बात करें तो बाकी का तो सब चीज अच्छा ही है। तो देखा जाए तो हम लोगों को ये बहुत इंपॉर्टेंट मेथड पड़ जाता है। Radiography testing usually required exposing the film. क्या बोला था हम लोग? Exposing the film. Film जब उसके ऊपर ये मटेरियल का, मटेरियल के अंदर पास हुआ रेडिएशन फिल्म के ऊपर जाएगा तो फिल्म के अंदर लेटेंट इमेज जनरेट करेगा, मतलब उसको फिर हमको एक्सपोज करना, वो फिल्म को एक्सपोज करना है। तो किससे? एक्सरे और गामा रेज जो पड़ेगा उसकी वजह से पेनेट्रेंट ऑफ स्पेसिमेन। तो यहाँ पे देखो सिंपल लिखा है, radiography testing usually required exposing the film to X-ray and gamma rays that have penetrated the specimen, processing the exposed film and interpreting the resultant radiograph. अभी क्या करना है, फिल्म के अंदर वो इमेज एक्सपोज हुआ तो वो इमेज हमको घंटा ऐसे ही सीधा खोलेंगे तो दिखेगा नहीं दिखेगा। वो फिल्म, वो RT फिल्म को मेरे भाई हमको एक्सपोज करना पड़ेगा, मतलब उसको धोना पड़ेगा। उसको धोने के बाद इसमें क्या होता है, पहले तो डेवलपर बाथ होता है, fixed water, running water, stop bath, ऐसे सब चीज बात होते हैं, वो आगे आएगा चैप्टर में तो मैं समझ आएगा। लेकिन कहने का मतलब ये है, फिर धोने के बाद हम लोग प्रॉपरली धो देते हैं, उसके बाद हम RT फिल्म जो व्यूअर है उसमें देखना है फिल्म को और उसका रिजल्ट चेक करना है कि भाई वो हमारा रेडियोग्राफ या फिर जो भी है वेल्ड या कास्टिंग या फोर्जिंग या फैब्रिकेशन जो हमने किया है वो एक्सेप्ट है कि रिजेक्ट है, ठीक है। ओके, कैसे करेंगे वो एक अलग मैटर है, वो तो मैं करवाई गई, लेकिन इतना बात समझो कि RADIOGRAPHY टेस्टिंग जब हम करते हैं तो फिल्म के अंदर एक्सपोज होता है एक्सरे और गामा रेज, और वो उसको पेनेट्रेंट हुआ हुआ स्पेसिमेन के अंदर, वो पेनेट्रेंट होने के बाद फिल्म के ऊपर जाता है, वो पेनेट्रेंट होने के टाइम पे एब्जॉर्ब भी होता है, उसके बाद फिल्म के ऊपर एक्सपोज होता है, वो फिल्म को हमको धोना है। पहला डेवलपर बात है, डेवलपर के बाद हमारा दूसरा, अ, फिक्स बात है, फिर स्टॉप बात है, उसके बाद, अ, रनिंग वाटर, ड्राइंग, फिर उसके बाद हम लोगों को RT film expo, sorry RT film viewer होएगा और उसमें हमको देखना है, ठीक है। ऐसा जनरली होता है, फिर बाद में लास्ट में रिजल्ट देते हैं एक्सेप्ट है कि रिजेक्ट है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब मेरे भाई ये है कि एप्लीकेशन ऑफ रेडियोग्राफ है वो सब जगह पे होता है इतने एरिया में, और कैसे कैसे होता है वो मैं अभी समझाया। तो अभी एडवांटेज उसका क्या है, तो एडवांटेज और डिस, देखो जो भी चीज है उसका एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, तो हम लोगों को इसको तो कंपेयर करना ही पड़ेगा। तो ऐसा हम सोचेंगे कि एडवांटेज को छोड़ देते, घंटा नहीं छोड़ेंगे हम, उसको करना ही है हमको। एडवांटेज में ऐसा है, can be used with most material, सभी मटेरियल में यूज होता है, कोई भी मटेरियल हो सब में यूज होता है, ठीक है। तो हम लोगों को क्या ये सबसे बेस्ट एडवांटेज है। दूसरा है provide a penetrant visual image, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल, ये विजुअल इमेज जनरेट करता है, परमानेंट इमेज जनरेट करता है। अगर ये नहीं होता तो ये RT का वैल्यू ही नहीं होता, तब तो UT बेस्ट है। UT में क्या प्रॉब्लम है, उसका कोई परमानेंट इमेज नहीं है, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। लेकिन मेरे भाई इसमें ऐसा नहीं है, वो परमानेंट इमेज जनरेट करता है radiograph. Okay, reveal the internal nature of material, material के अंदर क्या क्या लोचा लापसी है वो सब चीज आपको फिल्म के अंदर दिखाएगा। इसके लिए लिखा है reveals the internal nature of material. Material के अंदर कुछ भी गिरा हुआ है, वो ज्वाइंट समझो वेल्ड ज्वाइंट है, एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे मैं एक वेल्ड ज्वाइंट ड्रॉ करके देता हूं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये वेल्ड ज्वाइंट हमने ऐसा Welding मारा, ऊपर से यहाँ पे ऐसा टंगस्टन इंक्लूजन फंस गया इतने एरिया में, या यहाँ पे, यहाँ पे ये एरिया में लेक ऑफ फ्यूजन आया, तो नीचे का जब RT फिल्म है तो यहाँ पे एक्स हमने RT सोर्स रखा, यहाँ से ऐसे ऐसे रेडिएशन आए और रेडिएशन आने के बाद यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ऐसा कुछ प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगा। मतलब RT फिल्म जब हम एक्सपोज करेंगे तब हमको ये RT फिल्म व्यूअर में दिखेगा कि यहाँ पे क्या लोचा है, क्या क्या प्रॉब्लम है। तो ये क्या है, reveals internal nature of material, मतलब मटेरियल के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है वो सब दिखाएगा। ओके, दूसरा डिस्क्लोज द फैब्रिकेशन एरर। ये इसका मैं एक एग्जांपल देता हूं। एक कंपनी में था मैं, उसमें हमारा RT हुआ, रेडियोग्राफी टेस्टिंग हुआ, ठीक है। तो रेडियोग्राफी टेस्टिंग हुआ तो बहुत सारे फिलर का ऐसा इमेज आया कि ये फिलर कुछ कुछ हेलमेट जैसा कुछ हमको मिला, हेलमेट जैसा भी इमेज थोड़ा बहुत, मतलब उसमें भी मेटल था तो ऐसा इमेज आया। तो ये सब है क्या? जब हम ओरिजिनल पाइप को चेक करने गए तब पता चला उसमें तो बहुत सारे हेलमेट पड़े हैं, बहुत सारे फिलर पड़े हैं, किसी का हैमर पड़ा है, कोई सीजल पड़ा है, ऐसा बहुत सारा। तो ये फैब्रिकेशन एरर है एक टाइप का, देखा जाए तो। उसमें भाई क्लीनिंग नहीं हुआ है, ऐसे ही भाई साहब ने मार दिया है RT फिल्म। तो ये डिस्क्लोज फैब्रिकेशन एरर, कोई भी फैब्रिकेशन एरर होगा तो भी हमको दिखा देगा। समझो दूसरा मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है। एक मेरा ऐसा एक ये मेरा एक जॉइंट है, ठीक है, ये जॉइंट थोड़ा यहाँ से ऊपर है, देखो दोनों साथ में नहीं है, इतना ऑफसेट है। तो ये जो ऑफसेट है, जब RT फिल्म लेंगे तब आपको वहां पे ऑफसेट दिखेगा, विजुअली दिखेगा। समझो यहाँ पे कोई टेक वेल्ड मार दिया है तो वो टेक वेल्ड भी RT फिल्म के अंदर आ जाएगा और आपको पता चलेगा कि यस यहाँ पे कुछ ना कुछ लोचा है। तो ये क्या है, इसका मतलब क्या है, ये डिस्क्लोज द फैब्रिकेशन एरर, कुछ चीज हम नहीं देख पाते हैं वो भी देख लेगा वो भाई साहब, कौन, RT, ठीक है। रिवील द स्ट्रक्चरल डिसकंटिन्यूटी, ये तो डेफिनेटली पार्ट है कि भाई स्ट्रक्चरल डिसकंटिन्यूटी क्या है, lack of fusion, lack of penetration या tungsten inclusion, porosity, pin hole, slag, ये सब चीज दिखा देगा। इसके लिए लिखा है रिवील द स्ट्रक्चरल डिसकंटिन्यूटी, तो वो भी दिखाएगा। लिमिटेशन क्या है, सबसे प्रॉब्लमेटिक RT में क्या है, देखो ये सब चीज यहाँ पे इंट्रोडक्शन में दिया गया है, इसके लिए मैं करवा रहा हूं और हमको करना ही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये सब चीज समझेंगे, बाद में एक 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 पॉइंट के अंदर जाएंगे। टोटल 19 चैप्टर है भाई, 19 दिन हमको चलना है। तो आगे बढ़ते हैं, limitation of RT, impracticable to use on specimen of complex geometry. तो कि मेरे भाई ये बोलूं कि मैं यहाँ पे एक ऐसा ऐसा एक कोई स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूं ऐसा, तो इसका RT हो पाएगा? घंटा आप कहां पे घुसाएंगे इसको RT फिल्म, कहां से उसको सोर्स रखेंगे? तो जहां पे इनप्रैक्टिसेबल, मतलब यहां पे लिखा देखो, impracticable to use the specimen of complex geometry, ये कॉम्प्लेक्स जियोमेट्री है ऐसा। तो जो लोग, जो लोग ऑटोमोबाइल सेक्टर में है, उसमें इंजन वो बहुत सारे कचरा कचरा पार्ट ऐसा रहता है, कॉम्प्लेक्स बहुत रहता है, तो वो कॉम्प्लेक्स जब जियोमेट्री बनता है तब हम RT करना बहुत मुश्किल है। इसके लिए यहां लिखा है impracticable to use of the specimen of complex geometry. जैसा कि ऐसा ऐसा जियोमेट्री है, वैसा हमारा पार्ट है, एक पार्ट है, समझो इंजन का कोई एक पार्ट है, इंजन पार्ट है, तो इसका मुझे RT करना तो घंटा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। क्यों? उसका जियोमेट्री गांडू जैसा है, समझे? तो कहने का मतलब यह है ऐसे जो चीज है उसमें नहीं हो पाएगा। Okay, specimen must lend to itself two side accessibility. देखो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, UT में ऐसा नहीं है, PT में ऐसा नहीं है, MT में ऐसा नहीं है, लेकिन हमारा कोई भी स्पेसिमेन का RT करना है तो दोनों साइड हमारा हाथ घुसना चाहिए, दोनों साइड हम देख दे, देख लेने चाहिए, क्योंकि दूसरी साइड हमको फिल्म चिपकाना है भाई, एक साइड हमको RT सोर्स रखना है, दूसरी साइड फिल्म रखना है। समझो एक हंड्रेड एम एम थिकनेस का एक वन मीटर बाई वन मीटर का एक जॉइंट मारा हुआ है, ठीक है, वो जमीन के ऊपर पड़ा है, तो मेरे को RT करना है तो हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। वो पहले तो वो जो पार्ट है उसको ऊपर लेना पड़ेगा, क्रेन वगैरह यूज करके ऊपर लेके नीचे फिल्म चिपके उतना जगह बनाना पड़ेगा और तभी जाके हो पाएगा।
अदरवाइज जमीन के ऊपर पड़ा है तो नहीं हो पाएगा। उसी के ऊपर मुझे UT करना है तो डेफिनेटली हो पाएगा, UT हो जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है, स्पेसिमेन जब कोई भी पड़ा है, must lands itself two side accessibility, दोनों साइड एक्सेसिबिलिटी रहना चाहिए। एक साइड एक्सेसिबिलिटी रहेगा तो घंटा भी नहीं चलने वाला, ठीक है। सिंपल बात, सौ बात की एक बात कि भाई नहीं होने वाला। भाई ये साउंड प्रॉब्लम है, ये रियल में प्रॉब्लम है। ओके, यहाँ पे ऑफलाइन वाले लोग भी बोल रहे हैं कि भाई साउंड तो बराबर आ रहा है। भाई आप लोग आपका साउंड शायद इंटरनेट चेक करिए मेरे भाई, इंटरनेट चेक करेंगे तो प्रॉपरली समझ में आ जाएगा, शायद इंटरनेट में ही जनरली प्रॉब्लम होता है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Specimen must lend itself two side accessibility, दोनों साइड एक्सेसिबिलिटी होना चाहिए मेरे भाई। अगर ये है तो ही आप RT कर सकते हैं। दूसरा है, तीसरा है, laminar type discontinuity are often undetectable by RT. सबसे प्रॉब्लमेटिक वर्ड, समझो ऐसा मेरा कोई एक जॉइंट है, ठीक है, जॉइंट नहीं है, ऐसा एक प्लेट है, समझो एग्जांपल के तौर पे ऐसा मेरा एक प्लेट है। अभी मेरा एक यहाँ पे RT फिल्म है, ठीक है, ये मेरा यहाँ पे ऐसा एक RT फिल्म पड़ा है, ऊपर मेरा यहाँ पे ऐसा सोर्स है, यहां से ये रेडिएशन ऐसे ऐसे गिरे, ठीक है। अभी रेडिएशन आया तो रेडिएशन यहाँ पे पहुंचेगा, ठीक है, वो जैसे कि देखो ये गड़बड़ हुआ है, एकदम सीधा ही रहता है, ठीक है। तो ऐसा मत सोचिएगा कि ये तो टेढ़ा हो गया, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। एक बार एक, एकदम सीधा ही चलता है वो, कोई डायरेक्शन ऐसा, हाँ स्कैटर है तो एक अलग मैटर है, बाकी सीधा चलता है। ऐसा रेडिएशन आया तो यहाँ पे मैं एक दूसरा कलर का पेन यहाँ यूज करता हूँ, ये जो है ना वो लेमिनेशन है, ठीक है। ये मैंने लाइन लाइन जो किया ना वो लेमिनेशन है, शायद लोगों को दिख रहा होगा, दिख रहा है ना भाई, ऑफलाइन वाले तो ठीक है, यहाँ पे मेरे सामने है तो वो बोल रहे हैं, लेकिन ऑनलाइन वाले प्लीज बोल दीजिए कि आपको ये दिख रहा है ना, ये जो है वो लेमिनेशन है। क्या है? लेमिनेशन, ठीक है, ये लेमिनेशन है। तो RT का सोर्स जो है वो ऐसा नहीं समझेगा कि यहां से मुझे ऐसा जाना है और ये जो मैं जाएगा उसमें ऐसा लेमिनेशन जैसा कुछ था, क्योंकि सभी किरणें हैं, सभी वेव्स है, उसको सेम डिस्टेंस काटना है और बीच में यहाँ पे जगह है, तो ये जगह का प्रॉब्लम ऐसा होगा, RT वाले को तो पता ही नहीं रहेगा। सोर्स की बात कर रहा हूं, सोर्स को ऐसा पता नहीं चलेगा कि भाई यहाँ पे गैप है कि नहीं है, वो गैप सभी जगह पे सेम है, तो वो RT फिल्म के अंदर कुछ भी नहीं दिखाएगा।
ऐसा मतलब कुछ भी, मतलब ये लेमिनेशन नहीं दिखाएगा, ठीक है, वो जो लेमिनेशन है वो नहीं दिखाएगा। क्यों? क्योंकि सब जगह पे गैप सेम है, थोड़ा बहुत भी किधर भी टूटा हुआ नहीं है। इसके लिए RT फिल्म जो है एकदम मस्त चकाचकी आएगा, तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पे कुछ तो लोचा नहीं है, कुछ भी लोचा नहीं है। तो यहाँ पे क्लियर लिखा है laminar type discontinuity are often undetected by RT. तो लेमिनेशन चेक करने के लिए ऑल टाइम हमको UT करना पड़ता है। बहुत सारे क्लाइंट लोग जो है वो ऐसा रिक्वायरमेंट डालते हैं कि RT भी करना है और UT भी करना है, बहुत फॉलो करना है। तो उसका रीजन क्या है मेरे भाई? लेक ऑफ फ्यूजन चेक करने के लिए RT का डेप्थ, RT वगैरह डेप्थ नहीं देता है, लेकिन UT जो है वो डेप्थ दिखाता है। इसके लिए लेक ऑफ फ्यूजन तो हम UT से चेक करेंगे ही करेंगे, लेकिन लेमिनेशन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो भी, वो भी जनरली क्या होगा, प्रॉपर का प्रॉपर हमको UT में दिखाएगा, RT में घंटप्पा भी नहीं मिलने वाला है कुछ भी। तो यहाँ पे इसके लिए ये सबसे बड़ा लिमिटेशन है, ये याद रखो। ये लिमिटेशन कुछ भी आपको सभी इंटरव्यू में मोस्टली जो लोग NDT का एग्जाम देने जाते हैं, NDT का जो इंटरव्यू देते हैं, उसमें सबसे पहला क्वेश्चन RT के बारे में अगर है तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि लेमिनार टीयर है, लेमिनेशन है, वो RT पकड़ पाएगा कि नहीं पकड़ पाएगा। तो ये सब एक कॉमन क्वेश्चन है, तो आपको ये क्वेश्चन पता होना चाहिए कि लेमिनार टाइप डिसकंटिन्यूटी जो है वो घंटा भी हमको RT में नहीं मिलने वाला है, उसको हमको UT में ही करना पड़ेगा, UT में ही डिटेक्ट करना पड़ेगा। ओके, आगे है safety consideration imposed by X-ray and gamma rays must be considered. Okay, safety consideration, safety consider, आजकल बहुत सारे लोग रशिया में भी वो जो हिरोशिमा और नागासाकी में जो हुआ था जापान में, उसका अभी भी लोग भुगत रहे, पता है ना। तो ये है ये बात। उसके बाद हमारा ये रशिया में, अभी तो यूक्रेन में है वो, ठीक है, वो भी फटा था, याद है ना, बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे लोग भी मर गए थे, उसका रेडिएशन भी बहुत सारे लोगों को लग गया था। आज भी उसका शील्डिंग का प्रोजेक्ट चल रहा है, वो क्या है, वो ये रीजन है। तो कहने का मतलब ये है सेफ्टी is बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम लोगों को कैंसर होने का चांस ही होता है। सबसे पहले याद रखो आप, सबसे पहले चेरनोबिल, देखो किसी ने लिखा भी है Cherno, Chernobyl disaster, super very good, बहुत अच्छा है, जागते रहो ऐसा भाई। चेरनोबिल डिजास्टर रशिया में जो था हुआ, अभी तो यूक्रेन में था, पहले तो रशिया था, ठीक है, यूक्रेन और रशिया दोनों एक ही थे उस टाइम की बात कर रहा हूं, उस टाइम पे चेरनोबिल हुआ था, अभी तो अलग हो गया तो यूक्रेन में चला गया, ठीक है, चेरनोबिल। और चेरनोबिल जो एक्सीडेंट हुआ, चेरनोबिल डिजास्टर हुआ, उसमें बहुत सारे लोगों ने जान भी गंवाया, बहुत सारे लोगों ने रेडिएशन भी खाया, और कुछ लोग अभी भी कुछ लोग अभी भी वहां पे जाके फोटो खिंचवाते हैं और वहां पे टेबल का टेबल जैसा है वैसा ही टेबल है, वहां पे झाड़ी वगैरह उग चुका है अभी, ठीक है, वो एरिया में। लेकिन लोग फिर भी कुछ अनसम, अनसमझ और अनपढ़ गवार लोग है ना, वो वहां पे जाते हैं और फोटो खिंचवाते हैं। और हम लोग ये डिजास्टर में गए थे फोटो खिंचवा के, अरे लोडू लग जाएगा तुमको रेडिएशन। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट याद रखो आप, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, रेडिएशन लगता है तो सबसे ज्यादा आपको किस पे लगता है? आपका पेनिस है, उसको लगता है सबसे, वो सबसे ज्यादा नाजुक है, तो उसको बचा के रखना है। दूसरा आंख, हमारा आंख जो है उसको आपको बचा के रखना है। तीसरा है हमारा कान, कान के पर्दे वो है, वो भी खुला है ना, नाभि, हमारा नाभि, ठीक है, वो भी। तो ये सब चीज जो ओपन ओपन पार्ट है उसमें सबसे ज्यादा रेडिएशन लगने का चांसेस है। तो ये सब चीज याद रखिए, आप लोगों को उसको बचा के रखना है। Okay, safety consideration imposed by X-ray and gamma rays must be considered, must be considered. देखो यहाँ पे मस्ट वर्ड आया तो लोग जनरली ये भी एक रीजन होता है, लोग यूज नहीं करते। लंग्स, किसी ने दिखा लिखो देखा लेखा लंग्स के ऊपर भी सबसे ज्यादा रेडिएशन इफेक्ट करता है। यस डेफिनेटली होता है, वो सब चीज बहुत क्रिटिकल चीज है। आपको ये ध्यान रखना है कि सेफ्टी का ध्यान एकदम प्रॉपर से नहीं रखा तो क्या कांड होता है। मैं आपको एक सिंपल सऊदी अरबिया का एग्जांपल देता हूं। मैं Welding इंस्पेक्टर था सऊदी में, और एक भाई साहब, एक बुढ़ा चाचा था, उसका एज भी वैसे हो चुका था, ठीक है, तो उसको RT लग गया नाइट में। और कैसे लगा भाई साहब, बगल नाइट शिफ्ट था और बगल वाला पाइप जो है उसमें भाई सो गए, वो सो गए और बगल में RT हुआ। RT टेक्नीशियन इतना घनचक्कर आदमी कि उसने अलार्म नहीं बजाया। देखो जनरली आप RT करते हैं ना तो सब जगह पे स्टिकर वगैरह मारते हैं, फिर सीटी बजाते हैं, उसके बाद सायरन हॉर्न बजाते हैं, ये सब चीज होता रहता है। लेकिन भाई साहब ने ये नहीं किया, टेक्नीशियन ने गलती, टेक्नीशियन ने ऐसा गलती क्यों किया, ये पढ़ा नहीं होगा इसने, ये सब चीज सेशन नहीं देखे होंगे, वो उसने प्रॉपरली NDT नहीं किया होगा, समझे। प्रॉपर NDT मेथड समझना बहुत जरूरी है, थ्रूली फेमिलियर आपको होना चाहिए। अगर आप NDT level 2 है तो आपको थ्रूली फेमिलियर पूरा का पूरा ज्ञान होना चाहिए RT का। ओके चलो चलो समझो उसने नहीं हुई या उस टाइम पे हो गया, चाचा का कांड हो गया, चाचा के साथ RT लग गया, उसको चक्कर आने लगे, उल्टी वॉमिटिंग हो गई, सब होने लगा। वो और दूसरे मॉर्निंग में वो वहां पे ही भाई सो रहे और मैं वहां पे जा रहा हूं और मुझे कंप्लेन कर रहा है साहब मेरे को RT लग गया। तो लग ही जाएगा ना भाई, जहां तहां सो जाओगे तो लग ही जाएगा। तो ध्यान रखना है आपको, तो ध्यान रखना है, बाकी टेक्नीशियन का तो गलती है ही, लेकिन आपका सबसे बड़ा गलती है, आपका 99% गलती है, टेक्नीशियन तो बात की बात है, टेक्नीशियन का तो गलती है ही, वो तो हम एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, लेकिन आपको भी ध्यान रखना है। और उसके बाद वो चाचा को जनरली बहुत फास्ट मेडिकल वगैरह प्रोसेस करके जैसे तैसे आनंद फानंद में उसको इंडिया भेज दिया गया। और विथिन कुछ साल के बाद, एक आध साल शायद जिए होंगे, उसके बाद वो एक्सपायर हो गए। तो ये एक रीजन है। तो सेफ्टी इज मोस्ट कंसिडरेशन। दूसरा मैं एक एग्जांपल देता हूं, कंपनी का नाम नहीं दे रहा हूं, ठीक है, 2012 की, सॉरी 2010 की मैं बात कर रहा हूं, कंपनी का नाम नहीं देगा वरना कंपनी को लोगों को ये रिकॉर्डिंग वहां पे यूट्यूब में चढ़ेगा तो वो कुछ लोग ऐसा बोलेंगे हमारी कंपनी का नाम क्यों दिया। पहले के जमाने में क्या होता था, RT का सोर्स है ना वो निकलता था, वो कभी-कभी गिर जाता था नीचे, तो उसको एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट से उठा के फिर उसको वापस ट्यूब के अंदर फिट किया जाता था। तो भाई साहब हमारा अन-, अनपढ़ गवार, उसने क्या किया, नीचे गिर गया, हाथ से लगा के चिपका दिया, हाथ में लगा के, भले ही वो थोड़ा बहुत गर्म लगता है तो क्या फर्क पड़ता है, ऐसे ही लगा देते हैं, लगा दिया और कैंसर उसको उंगली से स्टार्ट हुआ। तो कहने का मतलब ये है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है भाई, अभी नाम मत भेजो कंपनी का। How he got the approved, yes किसी ने लिखा how much distance maintain the time of RT testing, तो डिस्टेंस मेंटेन का भी एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला आएगा तो मैं समझाएगा, डी स्क्वायर आई स्क्वायर ऐसा करके एक फॉर्मूला है, वो आएगा तो मैं समझाएगा। ओके, दूसरी बात, अभी दूसरा एग्जांपल, तीसरा एक एग्जांपल देते हैं, ठीक है। लोगों को बोरिंग नहीं होना चाहिए भाई, आप समझो बात को, ये कितना सीरियस है, इसी के ऊपर कितना सीरियस है। मैं वैसे 3 चैप्टर इसके ऊपर समझाने वाला हूं, लेकिन बात समझो। एक बंदा, इंडिया की ही बात है, Gujarat की बात है, ठीक है, एक बंदा सोर्स को जेब में ले लिया, सोर्स को जेब में ले लिया। देखो जब वो हेल्पर ही करता है तो पहले तो पहले जमाने में ये सब चीज का इतना अवेयरनेस नहीं था, उसने जेब में ले लिया। और ये बात है 2010 की भी नहीं, उससे भी पुरानी बात है, ठीक है। जेब में ले लिया, वो पहले तो बस में बैठा कंपनी का, बहुत सारे लोगों को लगा, ठीक है, रेडिएशन बहुत सारे लोगों को, करीबन उसमें 40 से 42 लोग सवार थे, सबको रेडिएशन लगा। घर पे गया, घर पे अपना पैंट जो है ना, पैंट वो खिल्ले पे टांगा, तो उसकी बीबी को लगा, उसकी 3 बच्ची थी, तीनों बच्ची को भी लगा। जब यहाँ पे रेडिएशन भाई साहब कंपनी में ढूंढा जा रहा है कि ये सोर्स कहाँ गया, तो सोर्स मिल नहीं रहा है। तुरंत बीएआरसी को इन्फॉर्म किया गया, बीएआरसी का टीम आया और करीबन 1.5 दिन के अंदर उसका रिसर्च किया गया और पता चला ये भाई साहब लेके गए हैं घर पे, और घर पे वो गए तो उसको मिला कि यहाँ पे पहले तो सब एरिया को इवैक्यूएशन किया, इमरजेंसी के तौर पे सब लोगों को बाहर निकाला, वहां पे तुरंत इमरजेंसी बेस पे वहां पे बुलडोजर आया, उसने तुरंत खड्डा किया, वहां पे वो सोर्स को रखा, बड़े-बड़े पत्थर रख दिए गए टेम्पररी बेसिस पे, ठीक है, टेम्पररी बेसिस पे ऐसा किया गया। और फिर थोड़े दिन के बाद उसको सोर्स को, थोड़े दिन भी नहीं, एक आध हाफ या 2 डेज के बाद उसको तुरंत सोर्स को प्रॉपरली प्रोटेक्शन करके ले ले गया। तो कहने का मतलब ये है, वो भाई साहब जो वो जो जेब में लेके गया ना, उसका 3 दिन में एक्सपायर हो गया, 3 डेज। उसका लड़की 6-6 महीने के अंतराल में वो एक्सपायर हो गए। उसका वाइफ, उसका वाइफ थोड़ा एज है उसका, तो उसको थोड़ा जल्दी वो एक्सपायर हुआ, विद इन 1 मंथ के अंदर वो भी एक्सपायर हो गया। कहने का मतलब क्या है?
बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सेफ्टी कंसिडरेशन। आप अगर थोड़ा भी सेफ्टी में चूक हुआ तो आपके साथ हो जाएगा कांड, ठीक है। तो याद रखो रेडिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारा जितना उसका यूज है उतना भी नुकसान है, तो आपको ये सब चीज ध्यान रखना है। ओके, ज्यादा नहीं हम बात करेंगे, आगे बढ़ते हैं। It is relatively expensive means of non destructive testing. ये बात याद रखो, UT से भी एक्सपेंसिव है, PT MT सभी से एक्सपेंसिव है, क्योंकि एक तो RT फिल्म लाना है, एजी ब्रोमाइड का फिल्म है, ये RT जो फिल्म है ना, ये यहाँ पे RT फिल्म, वो एजीबीआर या तो उसको सिल्वर हेलाइड भी बोलते हैं या सिल्वर ब्रोमाइड भी बोलते हैं, उसका फिल्म है वो भी एक तो महंगा, उसके बाद टेक्नीशियन महंगा, उसके बाद सोर्स महंगा, बहुत सारे महंगाई महंगाई इसमें पड़ता है मेरे भाई। तो याद रखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत सारा एक्सपेंसिव मेथड है ये RT. आगे बढ़ते हैं, इतना तो लिमिटेशन था ही। ओके, सेफ्टी कंसिडरेशन में थोड़ा और हम जाएंगे। Because of the radiation can not be detect by any other five sense. हम लोग रेडिएशन को फाइव सेंस हमारा है, फाइव सेंस कौन सा है, हम लोग टच नहीं कर सकते, रेडिएशन घंटा भी पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे रेडिएशन आ रहा है। अगर ऐसा होता तो आजकल बहुत सारे हिरोशिमा नागासाकी में लोग बच गए होंगे, बच गए होते, लेकिन ऐसा नहीं है, वो टच नहीं कर सकते हैं, उसको देख नहीं सकते रेडिएशन को, उसको हम लोग कान से हियर नहीं कर सकते, उसको स्मेल भी नहीं कर सकते हैं, उसको टेस्ट भी नहीं कर सकते हैं। तो ये हमारा फाइव सेंस पहले तो काम नहीं आता है, उसी के वजह से तो ये सब चुतियाप्पा है, ठीक है। अगर दिख जाता हमको, अगर हाई हियरिंग हम कान से सुन लेते तब तो हम पहले से ही दूर भाग जाते, लेकिन ऐसा नहीं है मेरे भाई। यहाँ पे हम लोगों को ये पांच सेंस जो है वो काम नहीं करता। Because of the radiation can not be detect by any of our five sense, strictly compliance with the safety regulation is required. इसी की वजह से आप लोगों को स्ट्रिक्टली कंप्लायंस करना है, स्ट्रिक्टली आपको सेफ्टी रेगुलेशन फॉलो करना है मेरे भाई, याद रखो। Okay, radiation can cause the damage to और destruction of the cells of living tissue. तो ये लाइविंग टिश्यू जो है हमारे बॉडी का, वो सब लोगों को मार देता है ये रेडिएशन, तो वो भी आपको एक ध्यान रखना है। It is essential that radiography testing person be continuously aware of the radiographic hazard and cognizant of safety regulation. तो सेफ्टी रेगुलेशन से ये हमारा जो टेक्नीशियन है वो उसको पता होना चाहिए, जो पर्सन काम करता है वो अवेयर होना चाहिए, और लोगों को भी ध्यान रखना पड़ेगा और हमको भी ध्यान रखना है ये सब चीज के बारे में। और रेडिएशन मॉनिटरिंग इक्विपमेंट क्या क्या यूज होता है वो चैप्टर नंबर 10, 11, 12 में हम लोग कैसा रेडिएशन से बचा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट है लीड, जमीन, ये सब चीज से हम लोग जितना दूरी बढ़ाएंगे उतना भी अच्छा है। किसी ने यहाँ पे देखो फॉर्मूला भी डाला है कि डिस्टेंस क्वाड्रेंट एरिया, C, C I into R H M into workload divide by two under the root. देखो ऐसा लिखा है, तो ये सब चीज सही बात है। आप लोगों को जितना डिस्टेंस आप कवर करेंगे, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले जमीन के अंदर घुसना है आपको, क्योंकि जमीन ही एक ऐसा चीज है जो रेडिएशन से आपको बचा सकता है, वो एब्जॉर्ब कर सकता है, ठीक है। जमीन से अगर बच नहीं सकते हैं, समझो जमीन में खड्डा वड्डा कुछ नहीं है, तो भागो, और कोई ऑप्शन नहीं है, भागो, दूर दूर हो जाओ, रहा जहां पे रेडिएशन हुआ है वहां से दूर हो जाओ, जितना हो सके उतना दूर हो जाओ, और वो तभी आप बच सकते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन है। वो तो हम लोग यहाँ पे चैप्टर नंबर 10, 11, 12 में पिछली जो बैच हुई थी हमने उसमें भी एकदम डेप्थ में समझाया था। ओके, टोटल हमने 83 सेशन, 82 सेशन फिनिश कर चुके हैं हम ऐसे ही। आज जो मैं ले रहा हूं ना, ऐसे कंटिन्यूअस दो म-, डेढ़ महीने से डेढ़ महीना के ऊपर हो गया, तभी से मैं ऐसे सेशन ले रहा हूं और लोगों को अवेयर कर रहे हैं, भाई आप लोग समझ जाओ, आप लोगों को N D, NDT level 2 करना है या लेवल 3 करना है तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप कर सकते हैं हमारे साथ ऑनलाइन में, ठीक है। और ऑफलाइन में भी हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट है। फूड खाली कैंडिडेट के स्कोप में रहेगा, बाकी रहने का भी हम लोग देंगे, स्टोव गैस सब चीज हम ही लोग देंगे, खाली फूड आपके स्कोप में रहेगा। हम लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं भाई? हम लोग अवेयरनेस के लिए, स्किल इंडिया के तौर पे कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, training and certification. Training and certification बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आगे बढ़ते हैं। It is important that the technician and supervisor be qualified in the liquid penetrant test या RADIOGRAPHY Test या ultrasonic test before the techniques is used and test result evaluation. तो जब आप कोई भी सर्टिफिकेशन लेते हैं, या तो PT, MT, RT, UT, तो उसमें आपको सुपरवाइजर हो या टेक्नीशियन हो, आपको पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन होना चाहिए। American Society of Non Destructive Testing recommendation use of this document, recommendation practice S N T T C one A 2020, आजकल मार्केट में 2020 का लेटेस्ट एडिशन चल रहा है, तो आप लोगों को इसी को फॉलो करना है। S N T T C 1 है वो रिकमेंडेशन प्रैक्टिस है, कैसे सर्टिफिकेशन लेना है, कैसे ट्रेनिंग लेना है, कैसे कितने आवर्स का क्लासरूम ट्रेनिंग होना चाहिए, वो सब चीज का डिटेल में ये बताता है। कौन बताता है? S N T T C one A 2020। वैसे जो लोग लेवल 3 करेंगे उसको ये पूरा का पूरा लाइन बाय लाइन में S N T T C one A 2020 समझाएगा। ऑलरेडी मैं समझा चुका हूं, लेकिन रिकॉर्ड भी आपको चाहिए, रिकॉर्डिंग किया हुआ, तो हमारे यहाँ पे रिकॉर्ड में वो, रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, ठीक है, दीपेश पटेल के पास, तो वहां से आप ले सकते हैं recording. Okay, this document provide the employee with necessary guidelines, properly qualified and certified are not technician in all method. Okay, तो आपको कैसे सर्टिफिकेशन लेना है और क्या-क्या करना है वो guidance S N T T C one A 2020 provide करता है। To compliance with this document the employer must establish written practice. ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, कोई भी कंपनी है दुनिया का, कोई भी कंपनी है, अगर वो NDT कर रहा है और एसएनटी टीसी वन ए मतलब एएसएमई के हिसाब से NDT हो रहा है। किसके हिसाब से? American Society of Mechanical Engineering के हिसाब से, सेक्शन 5 के हिसाब से NDT हो रहा है। तो आपकी कंपनी के पास रिटर्न प्रैक्टिस होना ही चाहिए। बहुत सारे लोग आते हैं, सर हमारी कंपनी के पास तो ऐसा रिटर्न प्रैक्टिस देखा ही नहीं। घंटा इसके लिए नहीं देखा, आपने कभी मांगा ही नहीं। आप पहले मांग के तो देखो। अगर समझो आपकी कंपनी के पास नहीं है तो आपकी कंपनी बहुत बड़ा अली बाबा है, आपको तो पहले अरेंज करना पड़ेगा या तो प्रिपेयर करना पड़ेगा रिटर्न प्रैक्टिस। रिटर्न प्रैक्टिस में क्या लिखा होता है कि कौन कौन सर्टिफाइड है हमारी कंपनी के अंदर, कौन कैसे हम लोग RT परफॉर्म करेंगे, कैसे हम PT परफॉर्म करेंगे, कैसे MT UT क्या क्या परफॉर्म करेंगे, उसका क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा, वो सब चीज, सब का सब चीज हमारा किस में रहेगा, ये रिटर्न प्रैक्टिस कंपनी का रिटर्न प्रैक्टिस के अंदर रहेगा। NDT प्रोसीजर जो लोग फॉलो करते हैं एज पर एएसएमई के हिसाब से, उन लोगों को एसएनटीटीसी वन ए ऐसा बोलता है कि आपको रिटर्न प्रैक्टिस मस्ट रिक्वायर्ड। यहां पे क्या कहां लिखा है, मस्ट वर्ड शायद है, यहां देखो ये मस्ट वर्ड लिखा है ना, ये ये मस्ट वर्ड लिखा है। मस्ट वर्ड का मतलब आपकी कंपनी के पास होना ही चाहिए। चलो यार क्या यार फर्क पड़ता है, हमारी कंपनी तो छोटा स्केल इंडस्ट्री है, वो भी भले ही एएसएमई के हिसाब से ही काम करती है, लेकिन छोटा स्केल इंडस्ट्री है तो चलेगा। चलेगा वर्ड की वजह से बहुत सारा कंपनी को तो क्या पूरे कंट्री को ही नुकसान होता है। चलता वर्ड जो है ना वो तो हमको यूज करना ही नहीं है। बड़े टोपी लोग ऐसा यूज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग छोटे स्केल में अगर काम करते हैं, छोटे इंजीनियर है उसको तो करना ही नहीं है। बड़ा वाला तो बड़े बात चलो छोड़ दो, वो तो घनचक्कर है ही ऐसा समझ के हम छोड़ दो, लेकिन हम लोग छोटे लोग हैं उसको करना है। और बड़े लोगों को ऐसा सोचना है कि हमको करना है, छोटा वाला छोड़ दो, छोटा वाला करे या ना करे उसके ऊपर तो मैं एक्शन भी लेगा, लेकिन बड़ा वाला भी NDT का प्रॉपरली परफॉर्म करना चाहिए, उस कंपनी के पास रिटर्न प्रैक्टिस होना ही चाहिए। Okay, we describe the detail how the technician will be trained, exam and certified. आपकी कंपनी के अंदर रिटर्न प्रैक्टिस होगा, वो रिटर्न प्रैक्टिस के अंदर कैसा ट्रेनिंग देना है, कैसा एग्जामिनेशन करना है, कैसा सर्टिफिकेशन देना है, ऐसा होना ही चाहिए। जनरली आप लोग देखते हैं S N T T C one A के हिसाब से आपने Certificate तो ले लिया, लेकिन Certificate लेने के बाद भी कुछ कुछ कंपनियां होता है ना एम्प्लॉय बेस्ड सर्टिफिकेशन करते हैं, मतलब कंपनी के अंदर एग्जाम करते हैं, कंपनी के अंदर NDT का अगेन एग्जाम होता है, जनरल, स्पेसिफिक और प्रैक्टिकल ऐसा एग्जाम लेते हैं। तो ऐसा एग्जाम क्यों लेते हैं भाई? तो वो एम्प्लॉय बेस्ड है इसके लिए लेते हैं, और उसको लेना ही पड़ेगा क्योंकि उसकी कंपनी के अंदर रिटर्न प्रैक्टिस में लिखा हुआ होता है कि ऐसे हम एग्जाम लेके कोई भी एम्प्लॉय को पास करेंगे, भले ही बाहर से वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से वो उसने S N T T C one A twenty twenty या ट्वेंटी सिक्सटी के हिसाब से NDT Certificate ले लिया, लेकिन कंपनी के अंदर भी जनरली एग्जाम होता है और उसका डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। जो लोग क्वालिटी मैनुअल देखते हैं, क्वालिटी मैनुअल के अंदर उसका डिस्क्रिप्शन होता है कि क्वालिटी मैनुअल में वो रिटर्न प्रैक्टिस नंबर होता है और क्वालिटी मैनुअल के अंदर कौन कौन इंजीनियर जो है वो क्वालिफाइड है DPT में, MT में, UT में, RT में, VT में, ईटी में, व्हाटएवर जो भी मेथड रिक्वायर्ड है उसके हिसाब से वहां पे लिखा रहता है क्वालिटी मैनुअल में। तो आप देखेंगे क्वालिटी मैनुअल जिन लोगों के पास है ऐसा जरूरी नहीं है क्वालिटी मैनुअल में ही ये दिखा दिखाया जाता है, जनरली कुछ अलग प्रोसीजर भी होता है तो उसमें भी लिखाया जाता है, ठीक है। Okay, student is advise to study a latest edition S N T T C one A twenty twenty to determine the recommendation number of hours and classroom instruction of months experience necessary to be certified radiography testing. अभी देखो मैं आपको ये बोलूं कि लोगों को याद रखना है कितना मेथड, टोटल तो 16 मेथड है ही, लेकिन यहाँ पे लिखा एग्जामिनेशन मेथड, तो ये मेथड है, ये मेथड, ये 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 लास्ट में लिक्विड पेनेट्रेंट है, ठीक है, पीछे भी, पीछे की साइड भी है। ये NDT level, level 1, level 2, level 1, level 2, ऐसा लेवल 1 लेवल 2 ऐसा दिखाया गया। तो मैं आपको RT की ही बात करता हूं। देखो पहले तो ये टेक्निक्स है, यहाँ पे बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं। ट्रेनिंग आवर्स, कितना मिनिमम ट्रेनिंग आवर्स ये वो मिनिमम आवर्स इन वो सब चीज, ठीक है। दूसरी बात, total hours in NDT, total hours कितना होना चाहिए। एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाता हूं लिक्विड पेनेट्रेंट टेस्ट अगर आपको लेवल 1 करना है तो आपको क्लासरूम ट्रेनिंग कितना चाहिए, 4 घंटा चाहिए। ट्रेनिंग आवर्स लिखा है ना यहाँ पे, ट्रेनिंग आवर्स आपको 4 घंटा चाहिए। आपको minimum hours in method technique ये आपने परफॉर्म किया होना चाहिए और मिनिमम आपने 70 आवर्स का ट्रेनिंग होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए 70 घंटा। और टोटल आवर्स इन NDT तो आपको वन थ्री वन थ्री जीरो मतलब एक सौ तीस घंटा काम किया होना चाहिए। लोग जनरली इसको फॉलो नहीं करते हैं, इसको फॉलो नहीं करते हैं, तो बहुत सारे लोग इसी को ज्यादातर फॉलो करते हैं कि 4 घंटे का मिनिमम क्लासरूम ट्रेनिंग तो लेते ही है। तो कहने का मतलब ये है, कौन बोलता है भाई, तो recommendation practice initial training experience level S N T T C S N T T C one A twenty twenty बोलता है कि 2020 बोलता है कि मेरे भाई 4 घंटे का तो कम से कम लेना ही है, आपको ज्यादा लेना है तो वेल एंड गुड, लेकिन कम नहीं लेना है। ओके, अभी लेवल 2 करना है तो आपको 8 ही घंटा लेना है, लेकिन कुछ लोग डायरेक्टली लेवल 2 करते हैं, ठीक है ना, ऐसा होता है ना मेरे भाई, जो लोग, कुछ लोग डायरेक्टली NDT level 2 करते हैं, तो आपको लेवल 1 प्लस लेवल 2, 4 प्लस 8, टोटल कितना घंटा हुआ, 12 घंटा हुआ, ठीक है, टोटल 12 घंटे का ट्रेनिंग, 8 4 12। तो आपको DPT करते हैं आप, DPT का अगर आप NDT level 2 करते हैं तो आपका Certificate के अंदर कितना घंटा होना चाहिए, 12 घंटा से ज्यादा होना चाहिए। 12 घंटा भी लिखो तो भी चलेगा, लेकिन एक एग्जांपल के तौर पे मैं लिक्विड पेनेट्रेंट टेस्ट का एक यहाँ पे Certificate दिखाता हूं, मेरा ही नाम से मैंने सैंपल के बेस पे लिखा है। यहाँ पे क्या लिखा है, सैंपल Certificate फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पे क्या लिखा है, पेनेट्रेंट टेस्टिंग। पेनेट्रेंट टेस्टिंग में मैं यहाँ पे कितना घंटा लिखा है, टोटल ट्रेनिंग आवर्स 16 घंटा। तो यहाँ पे कोड क्या बोलता है, कोड बोलता है भाई 12 घंटा मिनिमम होना चाहिए। तो 12 घंटा से ज्यादा लिखेंगे तो प्रॉब्लम नहीं है मेरे भाई, तो आपको ज्यादा लिखा वेल एंड गुड, लेकिन आपको इतना ही तो लिखना ही है। यहाँ पे क्या लिखा है, ये RADIOGRAPHY टेस्टिंग। RADIOGRAPHY टेस्टिंग में आपका टोटल ट्रेनिंग आवर्स कितना लिखा है, 80 घंटा। क्यों भाई 80 घंटा लिखा है?
शौक नहीं है मेरे भाई हम लोगों को, लेकिन कहने का मतलब आपको यहाँ पे फॉलो करना है। यहाँ पे देखो रेडियोग्राफी टेस्टिंग है यहाँ पे बड़ा, यहाँ पे लेवल 1 एंड लेवल 2, तो 40 घंटा लेवल 1 के लिए, 40 घंटा लेवल 2 के लिए, तो 40 40 डायरेक्टली अगर आप लेवल 2 करते हैं, 40 प्लस 40 तो कितना घंटा हो गया, 80 घंटा हो गया। इसके लिए मेरे भाई वहां पे लिखा हुआ है अस्सी अस्सी घंटे का ट्रेनिंग। तो आप लोगों को Certificate भी पहचानना चाहिए कि कैसा Certificate जनरली एक्सेप्टेड है, कैसा Certificate नहीं चलेगा, कैसा सब डुप्लीकेट होते हैं ना, वो सब चीज भी आपको ध्यान रखना है। ओके, अरे ये क्या हुआ, देखो भाई कांड हो गया। ठीक है, रुकते हो, वापस खोलते हैं। ओके, नीचे लिखा था नियर विजन। नियर विजन जो है मैंने ऑलरेडी समझाया है, ASME section 5 article 9 में क्लियर लिखा है कि आपको J1 चाहिए। J1 generally क्या होता है, J1, J2, J3, J4, J5, J6, J11 तक है था, ठीक है। J11 मतलब बड़े बड़े अक्षर होते हैं, J10 थोड़ा छोटा, 11 से थोड़ा छोटा, ऐसे J2 मतलब थोड़ा और छोटा, मतलब ऐसा देखो J11 थोड़ा बड़ा, उससे थोड़ा छोटा J10, उससे थोड़ा J9, उसके थोड़ा 9 मतलब और छोटा J8, ऐसे छोटा छोटा आते J1 तक होता है। तो जनरली ASME जो है मेरे भाई, ASME section 5 article 9 में क्लियर लिखा है कि यहाँ पे J1 ही होना चाहिए आपके Certificate के अंदर। आपका जो Certificate है NDT level 2 का वैसा ही होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों के Certificate के अंदर यहाँ पे J2 होता है। तो J2 क्यों होता है, तो कि SNTTC 1A 2020 में क्लियर लिखा है कि J2 होना चाहिए। तो यहां लिखा है ना, the examination should be ensure natural and corrected. पहले तो मैं आपको Certificate दिखा देता हूं। देखो ये Certificate है, यहां पे क्या लिखा है, नियर विजन एक्यूरेसी J1 लिखा है ना। यहाँ पे J1 क्यों लिखा है, तो कोड क्या बोलता है, कोड तो J2 बोलता है, लेकिन फिर भी J1 क्यों लिखा है। समझो एग्जांपल के तौर पे एक प्रेशर वेसल हम लोग ASME section 8 division 1 से बना रहे, वहां पे हम RT या DPT करने गए या विटनेस करने गए, हम वहां पे देखे और कोई एक क्लाइंट आया, उसने बोला कि भाई आपका NDT Certificate दिखाओ। आपने Certificate दिखाया और यहां पे लिखा था आपका J2। वो बोलेगा अरे भाई आज तो 2022 चल रहा है, 2021 के कोड में क्लियर लिखा है J1 और आपने घुसा दिया है J2, आपका रिवैल्यूएशन करके आओ, ये नहीं चलेगा, फंस गए आप। अभी आप तो बोलेंगे साहब मेरा तो NDT Certificate SNTTC 1A के हिसाब से बराबर है, मैंने तो J1 डाला है, सॉरी मैंने तो J2 डाला है, J2 डाला है तो बराबर है, क्योंकि कोड यहाँ पे क्लियर लिखता है। देखो J2 लिखना चाहिए आपको, तो मैंने तो J2 लिख लिया, यस डेफिनेटली लिख लिया, लेकिन वो प्रेशर वेसल किससे बन रहा है, सेक्शन 8 डिवीजन 1 से। उसका प्रोसीजर कैसा होगा, ASME section 5 article आर्टिकल 2 से होगा। और आर्टिकल 2 और आर्टिकल 9 वो विजुअल, हमको तो विजुअल, विजुअल एग्जामिनेशन करना है, तो डीपी करने के बाद भी RT, RT एक्सेप्टेंस हो या डीपी एक्सेप्टेंस हो, हम लास्ट में तो आंखों से ही देखना है ना। तो आपका आंख जे वन ग्रूव होना चाहिए, मतलब जिगलर जो है वो जे वन होना चाहिए। उसी के लिए आपको मैंने वहां पे जे वन डाला है ताकि आपको वहां पे उस टाइम पे प्रॉब्लम ना आए, रिवोल्यूशन ना करना पड़े। ओके, नियर विजन एक्यूरेसी, the examination should be ensure the natural and corrected near vision accuracy in at least one eye such that applicant capable to reading a near reading minimum of the Ziegler number J2 or equivalent type and size of the letter at the distance of 12 inch, not 12 inch, less than नहीं होना चाहिए, स्टैंडर्ड जिगलर चार्ट। ये, ये पूरा का पूरा मैं ऐसा समझाता हूं, आपकी दो में से, दो में से कोई एक आंख मिनिमम J2 तो देखना ही चाहिए। ये J2 जो लेटर है वो मिनिमम देखना ही चाहिए। दोनों में से डॉक्टर के पास जाते हैं तो बोलता है ना, एक आंख बंद करो वहां पे क्या दिखाया है पढ़ो, दूसरा आंख बंद करो वहां पे क्या दिखाया है पढ़ो। तो ऐसा ही एक चार्ट आता है मेरे पास, यहाँ पे जो लोग ऑफलाइन में आते हैं उसको मैं चार्ट देता हूं पढ़ने के लिए। तो 12 इंच से कम डिस्टेंस पे, मतलब हाथ में ही वो चार्ट देते हैं, ये क्या डिस्टेंस लिखा, क्योंकि सब में नंबरिंग सिस्टम अलग अलग है। 11 नंबर में थोड़ा मोटे मोटे अक्षर है वो तो आपको दिख ही जाएंगे, लेटर जो है वो बड़े बड़े हैं वो दिख जाएंगे, लेकिन J1 और J2 जो J1 है एकदम स्ट्रिंज है, एकदम टफ है। तो J1 जो लोग देख गया तो उसके लिए हम लोग जनरली J1 डालते हैं, समझे बात। ओके, दूसरी बात, वो डिस्टेंस कितना होना चाहिए, मिनिमम 12। दोनों में से कोई एक आंख, समझो एक आंख में प्रॉब्लम है, एक आंख तो कुछ देख ही नहीं पा रहा है, समझो एक आंख से हम लोग ब्लाइंड है, तो भी मिनिमम एक आंख देखना चाहिए, ऐसा लिखा है। तो क्या लिखा है, नेचुरल से या करेक्टेड, करेक्टेड और नेचुरल, मतलब नेचुरल मतलब कुछ भी आंखों में चश्मा वगैरह नहीं पहना है, और समझो करेक्टेड मतलब आपने चश्मा पहन के पढ़ रहे हैं तो वो करेक्टेड हो गया, तो दोनों चलेगा। लोग ऐसा बोलते हैं ना कि यार मेरा तो चश्मा है, तो चश्मा है तो भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोड आपको वहां पे भी नेचुरल और करेक्टेड नियर डिस्टेंस एक्यूरेसी लिखता है। इसका मतलब नियर डिस्टेंस एक्यूरेसी दोनों साइड से चलेगा। नेचुरल कोई भी कुछ भी आप मुंडी में मतलब आंखों में नहीं पहन रहे हैं तो भी, और कुछ भी पहन रहे हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, डोंट वरी। और एटलीस्ट एक आंख आपका J2 देख लेना चाहिए, मिनिमम, मिनिमम बारह एम एम, सॉरी बारह इंच मतलब तीस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से। ओके, आगे बढ़ते हैं। The ability of precise the author minimum the 8 or similar test pattern is also accepted. This should be administration annually. आपको एवरी ईयरली ये सब चीज इंस्पेक्शन करवाना है। Colour contrast differentiation, colour contrast तो आपको जनरली है ना डॉक्टर एक चार्ट देता है कलर ब्लाइंडनेस चेक करने के लिए। मेरे पास भी यहाँ पे है, उसमें बहुत सारे 32 प्लेट आते हैं। पहले कुछ कलर कलर में दो नंबर लिखा है, किसी में पांच नंबर लिखा है, किसी में आठ नंबर लिखा है, ये सब चीज लिखा रहता है। तो ये इसको बोलते हैं कलर ब्लाइंडनेस चेक करना। तो क्या लिखा है, कलर कॉन्ट्रास्ट डिफरेंशिएशन। आपकी आंख जो है, the examination should determinate the capability of distinguishing and differentiating differentiating contrast amount the color or shade gray used on method of the determined by the employer. This should be conducted upon the initial certification and five year interval thereafter. हमें यहाँ पे भी मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है, colour blindness one year, sorry nil, मतलब आपको दोनों आंख में प्रॉब्लम नहीं है। देखो ये सैंपल Certificate है, ठीक है, यहाँ पे क्लियर लिखा है मैंने, सैंपल Certificate है, ठीक है। मैंने देखो किसी और का डालने से अच्छा मैंने मेरा ही डाला है, ठीक है, ताकि आपको समझने में इजीनेस फील हुए। तो कलर ब्लाइंडनेस यहां नील लिखा है। ओके, इसका एक्सपायरी कब है? इसका एक्सपायरी मेरे भाई, उसका ये नियर विजन का तो एवरी ईयर था, लेकिन इसका एक्सपायरी पांच साल है। समझो मैंने आज कितना तारीख है, बारह सात ही है ना, बारह सात दो हजार बाईस का मैंने आज ही का दिखा है, देखो डाला है, ठीक है। तो इसका एक्सपायरी होता है सातवें महीने में, मतलब जुलाई के महीने में दो हजार सत्ताईस के। लेकिन इसने क्या लिखा है, उसी दिन ग्यारह ग्यारह सात को एक्सपायर नहीं होगा, ग्यारह सात दो हजार सत्ताईस को एक्सपायर नहीं होगा, वो कब होगा, मंथ ऑफ the end. देखो क्या लिखा है, last day of the month expiration. मतलब ये आपको जब लेवल थ्री का एग्जाम देंगे तब आपको एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आपका एग्जाम्पल के तौर पे ये जो है वो एक्सपायरी कब होता है, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, तो जुलाई थर्टी वन मंथ, थर्टी वन डेज का है। तो आपका उसका ये क्या है, कलर ब्लाइंडनेस है, वो कब एक्सपायर होगा, thirty one zero seven two thousand twenty seven. फिर आप ऐसा नहीं मार के आइएगा कि भाई दस सात दो हजार सत्ताईस को एक्सपायर होता है। Certificate की मैं नहीं बात कर रहा हूं, मैं कलर ब्लाइंडनेस की बात कर रहा हूं। मैं कलर ब्लाइंडनेस कब आपका एक्सपायर होगा उसकी बात कर रहा हूं। I think आप लोग समझ गए होंगे, वरना खाली भली आगे बढ़ते हैं। कलर देखो क्या लिखा है, फाइव ईयर इंटरवल, देयरफॉर आपको पांच साल में colour vision, colour contrast differentiation check करवाना है। Vision examination expired on last day of the month of expire, मतलब वो विजन एग्जामिनेशन जो है वो भी आपका मंथ एंड में एक्सपायर होगा, वो आपको समझना है। ओके, ये Certificate में कुछ चीज है मैं आपको समझा देता हूं। देखो कोई भी आप पेपर दो, सोलह का सोलह मेथड है, उसमें से कुछ पेपर का मैं डिस्कस करता हूं, पेनेट्रेंट टेस्ट, तो उसमें आपको जनरल एग्जाम आएगा, स्पेसिफिक एग्जाम आएगा, प्रैक्टिकल एग्जाम आएगा। सभी में ऐसा होता है, जनरल, स्पेसिफिक, प्रैक्टिकल, ठीक है, ये सभी एग्जाम है। जनरल एग्जाम में आपको मिनिमम सेवेंटी परसेंट लाना है, स्पेसिफिक एग्जाम में 70%, प्रैक्टिकल में 70%, लेकिन तीनों का एवरेज जो है 80% से ज्यादा होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे आपको जनरल में आया है 72, सॉरी 75 आया, समझो एग्जाम्पल के तौर पे 75 आया, ठीक है। आपका स्पेसिफिक में आया है 80 आया है और आपका प्रैक्टिकल में आया है 80 आया है, ठीक है। तो आप पास है या फेल है? तीनों का एवरेज 80 होना चाहिए। पास है या फेल है? डेफिनेटली आप फेल हैं, क्योंकि तीनों का एवरेज मेरे भाई 80 नहीं होने वाला है। 75 plus 80 plus 80 is divide by 3, तो आप 80 80 नहीं होने वाला है, समझे आप? तो कहने का मतलब मेरे भाई आप लोग उस टाइम पे फेल हो गए, आपको 80% लाना है। समझो ऐसा हो गया, समझो यहां पे मैंने यहां पे 80 की जगह मैंने 85 कर दिया होता तो तब तीनों का एवरेज 80 मेंटेन हो गया होता। यस, डेफिनेटली मेंटेन हो गया होता और तब आप पास हो गए होते, समझे बात? तो यहां पे मेरे भाई ये समझो कि आप जनरल में 70% से ज्यादा लाना है, स्पेसिफिक में 70% से ज्यादा, प्रैक्टिकल में भी 70% से ज्यादा, तीनों का एवरेज जो है वो 80% से ज्यादा होना चाहिए। तो ये भाई साहब ये लोग बोल रहे हैं, ये हिसाब से हमको आगे बढ़ना है। ओके, लेवल ऑफ एग्जामिनेशन कहां पहुंचे थे हम लोग यार, मैं कहां पहुंचे थे हम वही भूल गए। ये तो हो गया, ठीक है, फाइव सेंस हमारा मेजर नहीं कर पाता है। Okay, level of qualification, level of qualification है मेरे भाई, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। In the process of being initially trained, जब आप ट्रेनिंग लेने जाते हैं NDT level 2 का, तब की बात है, तब qualified and certified an individual should be considered as a training. जब आप क्वालिफाई कर रहे हैं, सर्टिफिकेशन ले रहे हैं, अभी आपको कुछ मिला नहीं है, घंटा भी हाथ में आपके पास Certificate नहीं आया है, तब आपको ट्रेनी ही समझा जाएगा। ये अगर लाइन नहीं लिखा होता कोड ने तो क्या होता? तो सिंपल एग्जांपल देता हूं, सर मैं तो NDT प्रैक्टिस स्टार्ट कर दिया है, NDT में ट्रेनिंग लेने जा रहा हूं, एक इंस्टीट्यूट है वहां पे मैं जा रहा हूं, इसके लिए मैं साइन कर सकता हूं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। घंटा नहीं कर सकते हो, तब तक तुम ट्रेनिंग ही गिने जाओगे जब तक तुमको Certificate नहीं मिलेगा। यहां पे लिखा है क्लियर, अगर ये लाइन नहीं लिखा होता तो इसका बहुत सारा मिसयूज हुआ होता आजकल इंडस्ट्री में। क्या मिसयूज हुआ होता? सर मैं तो ट्रेनिंग लेने जा रहा हूं तो मैं कर सकता हूं साइन, डेफिनेटली मैं साइन करता हूं, लाओ Certificate लाओ, सॉरी पेपर लाओ और रिपोर्ट लाओ, मैं साइन करता हूं, तो ऐसा हो जाता। इसके लिए यहां लिखा है in the process being initially trained, qualified and certified होता है, individual should be considered as a trainee. तब जो आप जो ट्रेनिंग ले रहा है भाई साहब या सर्टिफिकेशन ले रहा है, वो क्वालिफिकेशन ले रहा है, उसको ट्रेनी ही गिनना है। और trainee Should work with a certified individual. जब आप ट्रेनिंग ले रहे हैं तो जब लोग कोई भी लेवल टू ऑलरेडी है, सर्टिफिकेशन जिसके पास है उसके साथ में वो काम करना है और उसके गाइडेंस के हिसाब से काम करना है। Trainee should not independently conduct interpretation, evaluation, report the result of any NDT test. तो यहां पे क्या लिखा है, trainee should not dependent independently conduct interpretation. तो जब आप ट्रेनिंग ले रहे हैं तब आप इंडिपेंडेंटली इवेल्युएशन नहीं कर सकते, रिपोर्ट नहीं बना सकते और क-, कोई भी मेथड को परफॉर्म नहीं कर सकते मेरे भाई। ये सब चीज आपको ध्यान रखना है। ओके, दूसरा क्या है, और report result of any NDT test, तो वो भी आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये दोनों तो हमने ऑलरेडी कर लिया है, ये Certificate मैंने समझा दिया है। कोई भी कंपनी के पास रिटर्न प्रैक्टिस मस्ट होना चाहिए, यहाँ पे मस्ट लिखा है, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे देखो मैंने मेरी रिटर्न प्रैक्टिस का नंबर डाला है, तो यहाँ पे जेवन डाला है, यहाँ पे मिनिमम आवर्स कितना है वो समझाया है, यहाँ पांच साल का वैलिडेशन मैंने दिखाया है, और ये Certificate अस्सी परसेंट से ज्यादा होना चाहिए वो दिखाया है, यहाँ पे एडिशन दिखाया है, कौन सा मेथड में आप कर रहे हो वो, यहाँ पे क्या नाम है वो, और S N T T C one A का कौन सा एडिशन है वो यहाँ पे दिखाया गया है। American Society for Non Destructive Testing S N T T C one A two thousand sixteen बताया गया है, लेवल टू है या लेवल वन है वो दिखाया गया है, ठीक है। तो कहने का मतलब सर्टिफिकेशन आप पहचानना सीखो, Certificate में आप याद रखो, आप याद करो कि यहाँ पे जेवन ही हो जाए, क्योंकि लेटेस्ट जो code A S M E section five article nine में जो क्लियर लिखा है, यहाँ पे जेवन जिगलर जेवन होना चाहिए, तो आप ये थोड़ा पॉइंट याद रखने का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, basic level of qualification and follow, सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, ये सब चीज हम कर क्यों रहे हैं? लेवल वन का ड्यूटी क्या है, लेवल टू का ड्यूटी क्या है, ये तो हमको समझ में आना चाहिए। तो लेवल वन जो है वो क्या कर सकता है उसका ड्यूटी, लेवल टू क्या कर सकता है उसका ड्यूटी, लेवल थ्री क्या क्या चुतिया पकड़ सॉरी एक काम कर सकता है उसका ये ड्यूटी लिखा गया है। लेवल वन जो है ही शुड बी क्वालिफाइड, देखो क्या लिखा है, level one he should be qualified to properly perform the specific calibration and specific NDT method. Simple बात, NDT लेवल वन है वो कोई भी मेथड जिसमें लेवल वन है वो वो कैलिब्रेशन कर सकता है और वो NDT मेथड परफॉर्म कर सकता है। And specific evaluation for acceptance और rejection determine accordance with the written instruction of the supervisor from the certified level two and level three individual and record result. देखो रिटर्न इंस्ट्रक्शन, अगर अगर लेवल वन को स्पेसिफिक इवेल्युएशन और एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन बोलना है तो लेवल टू या तो लेवल थ्री और रिटर्न में लिख के देना चाहिए। मोबाइल में बोल देगा गेट पे बैठा बैठा लेवल टू या लेवल थ्री, हाँ कर लो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इवेल्युएशन कर लो, लेमिनेशन मिला है ना, एक काम करो उसको काटने के लिए बोल दो, घंटा ऐसा नहीं चलेगा। रिटर्न में दिया वो तो फोन में बोला भाई, वर्बली बोला है, वो थोड़ी चलेगा, उसको रिटर्न में देना पड़ेगा। रिटर्न में मतलब मेल में भी नहीं चलेगा, याद रखो आप, मेल में भी नहीं चलेगा। रिटर्न प्रैक्टिस या आपकी कंपनी का प्रोसीजर है उसमें लिखा होना चाहिए कि yes level one he can evaluate For acceptance criteria, acceptance and rejection determine भी कर सकता है लेवल वन, तो ही वो कर सकता है, उसको बोलते हैं रिटर्न। आजकल है ना ये, ये लाइन का बहुत मिसयूज होता है, ये लाइन का मैंने तो देखा है मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में जब मैं शटडाउन करने जाता हूं ना, तब वहां पे क्या होता है, लेवल वन टेक्नीशियन होते हैं, तो वो क्या करते हैं, इवेल्युएट भी कर देते हैं वेल्डर को, या सॉरी ग्राइंडर को बोल भी देते हैं तो काट दो। अरे कैसे काट दो भाई, तुम्हारे पास तो अथॉरिटी नहीं है, तुमने ऐसे ही बोल दिया। लेवल वन ने भी नहीं आपको अथॉरिटी दिया, लेवल टू ने भी आपको अथॉरिटी नहीं दिया, फिर भी तुमने काट दिया। तो कहने का मतलब ये क्या होना चाहिए, तो रिटर्न इंस्ट्रक्शन, रिटर्न इंस्ट्रक्शन लिख के देना पड़ेगा। वो एक पेपर, पेपर में लिख के देते हैं, ऐसा नहीं चलेगा, समझे बात। एक मैं ये पेपर का बात आया तो मुझे एक थोड़ा फनी एक इंसिडेंट याद आया। मैं कंपनी में था सऊदी अरबिया में, एक कंपनी में आरामको अप्रूव्ड इंस्पेक्टर में था, ठीक है, आरामको अप्रूव्ड था। तो जनरली क्या होता है, फोरमैन है ना वेल्डर का पर्ची भरता है, फिर वो Welding इंस्पेक्टर है उसको साइन करता है, अप्रूव करता है, ठीक है। उसमें एक पर्ची रहता है इलेक्ट्रोड या फिलर का। तो फॉर्म उस टाइम पे क्या हुआ, थोड़ा लेट पहुंचते हैं ना, कभी कभी कुछ लोग लेट पहुंचते हैं, कुछ लोग जल्दी पहुंच जाते हैं, कोई इंस्पेक्टर, तो कुछ लोग ऊपर रहते हैं, रैक के ऊपर रहते हैं। तो जनरली क्या है, फॉरमैन ने ही लिख दिया, साइन कर दिया, और कैसे लिखा, वेल्डर के हाथ में लिखा कि इसने बोला है और मैंने बोला है, मैं यहाँ पे तुम्हारा साइन कर रहा हूं तो कर दो। ऐसा चलेगा? नहीं चलेगा, डेफिनेटली नहीं चलेगा, उसके ऊपर एनसीआर जनरेट होगा, समझे। तो एक इंसिडेंट में याद आया, इसके लिए जस्ट बोल रहा हूं, don't mind. तो आपको याद रखना है रिटर्न इंस्ट्रक्शन में होना चाहिए। ओके, लेवल वन का काम पता चल गया कि भाई वो खाली स्पेसिफिक कैलिब्रेशन कर सकता है या NDT परफॉर्म कर सकता है। अगर वो इवैल्यूएशन करना है तो रिटर्न प्रैक्टिस में रिटर्न में लिखा होना चाहिए, या आपकी कंपनी के प्रोसीजर में रिटर्न में लिखा होना चाहिए कि हाँ कर सकता है तो वही कर सकता है। लेवल टू का काम क्या है? Level two, he should be qualified up to the calibrated equipment and interpretation, evaluation, result and respect to application code, standard and specification. मतलब लेवल वन जो कर सकता है ना, वो पूरा का पूरा लेवल टू तो कर ही सकता है मेरे भाई, लेकिन लेकिन ओके, किसी ने लिखा है वो is written practice prepare, तो रिटर्न प्रैक्टिस जो है लेवल थ्री अप्रूव करता है, ठीक है, रिटर्न प्रैक्टिस लेवल थ्री अप्रूव करता है, लेकिन कभी कभी है क्या होता है, लेवल टू उसमें प्रिपेयर करता है, लेवल टू भी प्रिपेयर करता है और लेवल थ्री अप्रूव करता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। लेवल टू का काम क्या है? लेवल टू जो है वो लेवल वन का पूरा का पूरा काम कर सकता है, ऊपर से वो इवेल्युएशन कर सकता है, इंटरप्रिटेशन कर सकता है as per code, standard and specification के हिसाब से। अभी कुछ लोग ऐसा बोलेंगे स्पेसिफिकेशन क्या है, स्टैंडर्ड क्या है, कोड क्या है, घंटप्पा कुछ समझ में नहीं आया। तो स्पेसिफिकेशन मतलब क्लाइंट बनाता है, क्लाइंट ने आपको एक प्रोजेक्ट दिया, ठीक है, क्लाइंट ने आपको एक प्रोजेक्ट दिया, एग्जांपल के तौर पे एक वेसल बनाने के लिए क्लाइंट ने बोला, तो वेसल अपना बनाना है तो क्लाइंट ने स्पेसिफिकेशन दिया होगा, उसमें लिखा होगा जो भी है एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया।
अगर क्लाइंट ने वो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया ऐसा लिखा एज पर लेटेस्ट कोड ऐसा लिख दिया, तो फिर आपको कोड में जाना है। सबसे पहले आपको क्लाइंट is God, ठीक है, क्लाइंट मतलब एंड यूजर, वो हमारा भगवान है, उसी ने हमको पैसा दिया है, उसी ने हमको ये वेसल बनाने के लिए बोला है हमारी कंपनी को, ठीक है। तो पहले स्पेसिफिकेशन जनरेट होता है, स्पेसिफिकेशन बनता, भले ही स्पेसिफिकेशन है कोड एंड स्टैंडर्ड का रेफरेंस लेके बनाया जाता है कुछ कुछ, लेकिन specification is the main part, ये हार्ट है इंडस्ट्री का, ये हार्ट है। Specification all time end user देता है, क्लाइंट देता है। ओके, कभी कभी कुछ हो, ऐसा होता है कि क्लाइंट ही ऐसा बोल देता है, एक काम करो ना यार, तुम मुझे स्पेसिफिकेशन स्पेसिफिकेशन नहीं देना है, एक काम करो सेक्शन 8 डिवीजन 1 के हिसाब से बना लो, तब आपको वो कोड का यूज करना है एक्सेप्टेंस के लिए। वो स्टैंडर्ड है, आपकी कंपनी का कुछ स्टैंडर्ड है, उसमें भी कुछ अगर कुछ भी नहीं दिया, स्पेसिफिकेशन में भी नहीं दिया, कोड में भी नहीं दिया है, मतलब कोड कंपनी ऐसा बोलता है क्लाइंट, एक काम करो ना आपके स्टैंडर्ड के हिसाब से एक मुझे वेसल बना के दे दो, ठीक है, खाली इतना बार होना चाहिए बस आपके स्टैंडर्ड के हिसाब से। तो Experience के हिसाब से जो बनाते हैं उसको बोलते हैं आपकी कंपनी का कुछ स्टैंडर्ड होते हैं, तो वो स्टैंडर्ड के हिसाब से, ठीक है। तो उसके हिसाब से लेवल 2 है वो इंटरप्रिटेशन करना चाहिए, एक्सेप्टेंस रिजेक्शन है कि नहीं है वो सब चीज बोलना चाहिए। ओके, कुछ कुछ कंपनियां ऐसी होती है, समझो एक, एक पानी का टंकी बनाना है, ठीक है, वो ट्रक आता है ना, ट्रक के पीछे वो टंकी रहता है पानी का भरा हुआ, वो पानी किधर भी किधर भी जाता है, तो वो उसका कोई स्टैंडर्ड कोड और माई बाप होता है? कोई नहीं माई बाप है। उस टाइम पे ना तो आपने कोड यूज किया होगा कंस्ट्रक्शन करने में, ना तो स्टैंडर्ड यूज किया, ना तो स्पेसिफिकेशन यूज किया, और उसमें आप DPT करने गए और उसमें पता चला कि इसमें तो लेक ऑफ फ्यूजन आया है, लेक ऑफ पेनेट्रेशन आया है, तो उसका एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया कौन डिसाइड करेगा? लेवल 2 नहीं, लेवल 2 तो खाली कोड स्टैंडर्ड एंड स्पेसिफिकेशन का ही कर सकता है, उसके अंदर लिखा है तो, लेकिन ना तो कोड यूज हुआ, ना तो स्टैंडर्ड यूज हुआ, ना तो स्पेसिफिकेशन यूज हुआ, तो लेवल 2 को किसके पास जाना पड़ेगा? लेवल 3 के पास जाना पड़ेगा। लेवल 3 का यहाँ पे लिखा है एस्टेब्लिशिंग द एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया, देखो यहाँ पे लास्ट लाइन में लिखा अदरवाइज अनअवेलेबल। अगर एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया किधर भी अवेलेबल नहीं है तो लेवल 3 डिसाइड कर सकता है एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया। किसका? ये RT का, PT का, MT का, RT का, जो भी है लेवल 3 जिसमें है उसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लेवल 2 का तो काम हमको समझ में आया। ओके, दूसरा काम क्या है? He should be thoroughly familiar with the scope limitation of the method which qualified and should be exercised, assigned the responsibility for on the job trained and guidance training NDT level 1 person. Level 1 को पहले तो लेवल 2 जो है वो थ्रूली फेमिलियर होना चाहिए किससे, जो भी मेथड में NDT level 2 है उसमें। ओके, दूसरा लेवल 1 जो है वो उसको भी वो ट्रेनिंग करना चाहिए, गाइडेंस देना चाहिए, इतना कैपेबल होना चाहिए। आ, सर हमको घंटा पता नहीं है कुछ भी, एक काम करो ना तुम तुम्हारे हिसाब से करो, ऐसा घंटा नहीं चलेगा। आप जो है वो लेवल 1 को भी ट्रेनिंग देना चाहिए। ट्रेनिंग मतलब गाइड करना चाहिए, क्या काम करना है क्या नहीं काम करना है, वो सब चीज का गाइडेंस भी होना चाहिए, समझे। लेवल 2 जो है उसका बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है देखा जाए तो।
Okay, the level 2 should be able to organize the report of the result of NDT test. मतलब लेवल 2 है वो रिपोर्ट भी बना सकता है, याद रखो लेवल 2 है वो रिपोर्ट भी बना सकता है, वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और रिपोर्ट बना के उसके रिजल्ट एक्सेप्ट है कि रिजेक्ट है वो भी बोल सकता है, लिख सकता है। आशा करता हूं ये दोनों चीज छोटा छोटा चीज है, समझ में आया होगा। लेवल 3 के ऊपर काम करते हैं। लेवल 3 क्या काम कर सकता है? He should be capable to developing, developing, qualify, approving procedure, establishing the approving the techniques, interpretation code, standard, specification, procedure and designating the particular NDT method, techniques, procedure and to be used. अगर कोई भी प्रोसीजर कहां पे यूज करना है, कोई एक प्लेट है उसमें मैं बोलता हूं कि चलो इसमें आर्टिकल घंटा ऐसा चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, वो आपको थ्रूली फैमिलियर होना पड़ेगा। और कौन डिसाइड करेगा डेवलपिंग करना है, वो लेवल 3 डिसाइड करेगा। समझो आप लेवल 3 है तो आपको डिसाइड करना है, मैं लेवल 3 हूं मेरे को डिसाइड करना है। लेवल 2 या लेवल 1 डिसाइड नहीं कर सकता इसमें RT करो कि UT करो। समझे बात मेरी कहने की भाई? इसमें डेवलपिंग भी कर सकता है, कुछ मेथड कुछ टेक्निक्स यहां पे डेवलप कर सकता है। अभी अभी आप ऐसा वो सोचेंगे क्वालिफाइंग समझ में आया, ये समझ में आया, एस्टैब्लिशिंग द अप्रूविंग टेक्निक्स ये समझ में नहीं आया। टेक्निक्स है क्या, तो मैं थोड़ा टेक्निक्स बता देता हूं। ये क्या है, टेक्निक्स है। भले ही लिक, ये मैं आपको लीक टेस्ट बोलूं तो उसमें बबल लीक टेस्ट भी आता है, प्रोसीजर चेक लीक टेस्ट भी आता है, हेलोजन डायो टेस्ट लीक टेस्ट भी आता है, मास स्पेक्ट्रोमीटर लीक टेस्ट भी आता है। तो भले ही ये लीक टेस्ट है, लेकिन इसमें मेरे भाई कितने पार्ट है देखो, ये सब टेक्निक्स है। क्या है ये? टेक्निक्स है। ये जो है मैन लिक्विड टेस्टिंग, वो लीक टेस्टिंग वो एक मेथड है, और ये टेक्निक यहां पे है। रेडियोग्राफी की मैं बात करूं तो रेडियोग्राफी में देखो, ये रेडियोग्राफी, कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी, मतलब ये डि, ये डिजिटल रेडियोग्राफी, कंप्यूटर टोमोग्राफी, मतलब ये जो हम यूज करते हैं ना, ये डॉक्टरी, ये डॉक्टरी फील्ड में यूज करते हैं ना, हमारा स्कैनिंग करवाते हैं, पता है ना, सोनोग्राफी करवाते हैं, आपको पता है ना, सोनोग्राफी या टोमोग्राफी। सोनोग्राफी एक अलग मैटर है, ठीक है, वो तो अल्ट्रासोनिक का एक पार्ट है, सोनोग्राफी नहीं, जस्ट मैं बोल रहा हूं ये टोमोग्राफी जो है वो भी एक रेडियो, रेडियो एक्टिव सिस्टम है, रेडियो टेस्टिंग का मेथड है, और वो डॉक्टरी फील्ड में यूज होता है, तो इसमें मुझे ज्यादा नहीं पढ़ना है। कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी वो भी एक जनरल है, डिजिटल और रेडियोग्राफी जनरल वो हम लोग आजकल यूज करते हैं मार्केट में, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, ये टेक्निक्स है भाई। अभी इतना ही बचा है, ठीक है, अभी यहाँ पे सेशन फिनिश हो रहा है, तो डोंट वरी रिगार्डिंग दिस, अब टेंशन मत लीजिए, अभी थोड़ा ही बचा है। लेवल 3 है वो डेवलप भी कोई भी मेथड को कर सकता है, कोई मेथड को क्वालिफाई कर सकता है, कोई भी मेथड को अप्रूविंग प्रोसीजर भी बना सकता है, उसको इंस्टैब्लिशिंग भी कर सकता है, अप्रूविंग टेक्निक्स भी कर सकता है, इंटरप्रिटेशन कोड भी हो सक-, कर सकता है वो स्टैंडर्ड या स्पेसिफिकेशन और प्रोसीजर के हिसाब से, और designating the particular NDT method, techniques, procedure भी यूज कर सकता है, वो सब चीज कर सकता है, सबका माई बाप है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो NDT level 3 should have सुफिशिएंट प्रैक्टिकल बैकग्राउंड, क्या लिखा है? Practical background. आपको प्रैक्टिकल घंटा पता ही नहीं है तो काम का क्या, समझो बात। तो प्रैक्टिकल बैकग्राउंड आपको उसका होना चाहिए, और एप्लीकेबल मटेरियल का, फैब्रिकेशन का और प्रोडक्ट टेक्नोलॉजी का, एस्टैब्लिशिंग द टेक्निक्स, वो टेक्निक्स भी एस्टैब्लिश कर सकता है। Assign the establishing the acceptance criteria when none are otherwise available, अगर अवेलेबल नहीं है तो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया भी डिसाइड कर सकता है। Okay, S N T T C one A है, वो क्या बोलता है एग्जाम के बारे में? तो मेरे भाई एग्जाम के बारे में लेवल वन एंड लेवल टू है, उसका तीन एग्जाम होना चाहिए, जनरल एग्जाम, स्पेसिफिक एग्जाम और प्रैक्टिकल एग्जाम। मैंने Certificate में ऑलरेडी आपको दिखाया ये तीनों एग्जाम, तीनों एग्जाम में आपको सेवेंटी, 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 तीनों का एवरेज अस्सी परसेंट से ज्यादा लाना थे तभी आप पास है। जनरल एग्जाम चालीस क्वेश्चन होते हैं, स्पेसिफिक एग्जाम में बीस क्वेश्चन जनरली रखना है, प्रैक्टिकल सौ मार्क्स के रहता है, चालीस में से आपको ये चालीस क्वेश्चन है, ये बीस क्वेश्चन है। ओके, स्पेसिफिक एग्जाम है वो ओपन बुक एग्जाम है, ठीक है, आप कोड को भी ओपन कर सकते हैं। ओके, ये तो लेवल वन एंड लेवल टू की बात हो गई कि तीन एग्जाम है, जनरल एग्जाम, स्पेसिफिक एग्जाम और प्रैक्टिकल एग्जाम। लेकिन लेवल थ्री का क्या? लेवल थ्री का मेरे भाई लोग को बहुत कंफ्यूजन होता है कि भाई तीन एग्जाम होते हैं लेकिन दो एग्जाम ऑलरेडी कौन प्रोवाइड करता है? ए एस एन टी ऑर्गेनाइजेशन, वो दो लेता है। दो क्या लेता है? बेसिक एग्जाम कंपलसरी है, आपको सोलह का सोलह मेथड में NDT level टू करना है, सॉरी NDT लेवल थ्री करना है समझो, तो आपको बेसिक एग्जाम एक ही बार देना है। समझो आपको पांच मेथड में NDT लेवल थ्री करना है तो भी बेसिक एग्जाम आपको एक ही बार देना है। समझो आपको दो मेथड में लेवल थ्री करना है तो भी बेसिक एग्जाम एक ही बार देना है। अगर आपको एक सब्जेक्ट में भी, एक मेथड में भी आपको NDT लेवल थ्री करना है तो भी बेसिक एग्जाम आपको एक ही बार देना है, कुछ टाइम इंटरवल में, ठीक है, कुछ टाइम इंटरवल में। यहां पे मेरा मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं करने का, टाइम इंटरवल की भी मैं बात करता हूं, ठीक है, कुछ टाइम इंटरवल में। ओके, दूसरा मेथड एग्जाम, समझो आपको RT लेवल थ्री करना है तो आपको बेसिक एग्जाम तो कंपलसरी देना ही है और मेथड एग्जाम दे देना है। एक आध दो महीने में समझो आपने RT पास कर लिया, तो अभी एक आध दो महीना ही हुआ है बेसिक एग्जाम दिए हुए, तो फिर आपको बेसिक एग्जाम देना जरूरत नहीं है, फिर PT, MT, RT जो भी देना है वो दे सकते हैं। बेसिक एग्जाम आपको एक बार देना है। पैंतीस हजार फीस है A S N T dot O R G का, पर सब्जेक्ट का पैंतीस हजार। ओके, अभी रही बात, ये तो हम दे देते हैं, बेसिक एग्जाम का नाम सुना है और मेथड एग्जाम का नाम सुना है, लेकिन भाई हमने कभी ए ए एग्जाम का नाम नहीं सुना है, स्पेसिफिक एग्जाम का। मेरे भाई इसके लिए नहीं सुना है, जो स्पेसिफिक एग्जाम है वो एम्प्लॉयर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो स्पेसिफिक एग्जाम है। वो समझो आप एल एन टी में घुस गए, एल एन टी में आप एग्जाम एग्जाम्पल के तौर पे आप लेवल थ्री बन गए RT और MT में बन गए लेवल थ्री, ठीक है। आप RT और MT में लेवल थ्री बन गए, मतलब आपने दोनों एग्जाम तो पास किया ही होगा, मेथड और अभी स्पेसिफिक एग्जाम बचता है। अब एलएनटी में आपका सिलेक्शन हुआ as a level three, RT और MT, तब एलएनटी जो है वो आपका स्पेसिफिक एग्जाम लेगा। लेकिन वो तो आजकल क्या होता है, कागज बन जाता है, अरे साइन तुम पास ही हो, टेंशन मत लो, हम एम्प्लॉय के तौर पे तुमको सिलेक्ट कर रहे हैं, तुम पास ही हो, आ जाओ, ठीक है। ऐसा नहीं करना चाहिए जनरली, बाहर आरामको कंपनी में तो ऐसा जनरली होता ही है। पता नहीं आज साउंड बफरिंग क्यों हो रहा है, बाकी मैंने तो ये वाईफाई में डाल दिया है, मेरा mobile high high speed wifi है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ASNT provide the service of the industry of NDT level three examination in basic and method exam because of the individual requirement of the many industry of NDT. अगर ये एग्जाम प्रोवाइड नहीं करता तो बहुत बहुत लोचा लापसी होता है, सब लोगों को ये थोड़ा प्रॉब्लम जनरेट होता है। इसके लिए एएसएनटी ने ये दो एग्जाम क्लियर कर, करवा देता है वो, और खाली एक ही एग्जाम बचता है, और वो जो एक एग्जाम है स्पेसिफिक एग्जाम है, वो responsible of the employer, employer responsible रहता है। ओके, आशा करता हूं आपको यहाँ पे सब चीज का पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन मिला होगा। Thank you very much. यहाँ पे मैं सेशन को क्लोज करता हूं और कल, कल हम लोग और एक सेशन स्टार्ट करेंगे और वो सेशन का नाम रहेगा penetration absorption and image formation, ठीक है। उसमें भी बहुत अच्छा सा सेशन है, बहुत Knowledge मिलेगा मेरे भाई, Knowledge है इंपॉर्टेंट पार्ट है, Knowledge गेन कर लो। ओके, ये चीज का रिकॉर्डिंग जिसको भी चाहिए, आज का रिकॉर्ड हुआ है वो ये नंबर से कांटेक्ट करे दीपेश पटेल से, जिसने ये लिंक शेयर किया है आपको ग्रुप में, वो आपको रिकॉर्डिंग दे देगा। खाली इसी का रिकॉर्डिंग नहीं देगा वो, आपको पूरा का पूरा अभी तक जितना भी रिकॉर्ड हुआ है वो सब का सब रिकॉर्ड देगा। बहुत सारे उसमें वीडियो आजकल तो मैं गिनना भी भूल गया हूं, और इतना रिकॉर्ड वहां पे हो चुका है और पूरा का पूरा हाई क्वालिटी में ऐसा ही चकाचक मिलेगा। और कितने में मिलेगा आपको? फोर नाइनटी नाइन रुपीज में लाइफ टाइम मेंबरशिप है। फिर बाद में कभी भी लाइफ में आपको भरना नहीं है। जितना भी मैं सेशन करेगा सबका सब सेशन आपको ये दीपेश पटेल के जीमेल में मिलेगा, आपको जीमेल में, ठीक है, सॉरी आपके जीमेल में मिलेगा। Knowledge is a power, किसी ने लिखा है, देखो बहुत अच्छा, भानु प्रताप यदुवंशी जन ने लिखा है ये Knowledge is a power. आजकल NDT level टू में बहुत सारा पैसा होता है, मेरा ऐसा मानना है कि आप किधर भी पैसा वेस्ट मत करो, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे NDT level टू करो और अच्छे से आप अपनी इंडस्ट्री में इसको यूज करो, ठीक है। जिसको भी प्रैक्टिकल करना है फ्री ऑफ कॉस्ट, कभी भी आप Surat इंडस्ट्री में, Surat यहाँ पे हमारा कंपनी है, वहां पे आप आ सकते हैं और डेफिनेटली आप लोग Certificate भी ले सकते हैं। ओके, अभी आपको इसका रिकॉर्डिंग चाहिए तो लाइफ टाइम मेंबरशिप एक ही बार पेमेंट है, फोर नाइनटी नाइन करो और सीधा आप चकाचक सीधा Knowledge गेन करो, पुराना रिकॉर्ड भी ले लो और इसका भी रिकॉर्ड ले लो। Thank you very much. मैं आशा करता हूं आपको ये सब चीज पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन मिला होगा। और या आज तो हमने ये फिनिश किया। देखो ये सब चीजें ना ऑलरेडी हम डेढ़ महीने से काम कर रहे हैं। डेढ़ महीने से मैंने बहुत सारा NDT मेथड का प्रोसेस समझा है। टोटल 82 सेशन किए, डेली का यही टाइम साढ़े आठ से साढ़े नौ या दस बजे, कभी कभी तो क्वेश्चन आंसर में भी दस बज जाता है। किसी को पेन ड्राइव भी चाहिए तो डेफिनेटली ले सकता है। सद्दाम हुसैन ने लिखा है पेन ड्राइव, हमको पूरा का पूरा वीडियो पेन ड्राइव में चाहिए, तो यस डेफिनेटली आप पेन ड्राइव में भी ले सकते हैं और आपको पूरा का पूरा हाई क्वालिटी हाई क्लियरिटी में आपको पेन ड्राइव भी, भी मिल जाएगा। वो आपको दीपेश पटेल को कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे रहिए और free of cost knowledge gain करते रहिए। ऑफलाइन भी आएंगे तो भी रहने का भी हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे। Thank you very much. मैं आशा करता हूं आप सब लोगों को ये इंफॉर्मेशन थोड़ा बहुत इंडस्ट्री में यूज करेंगे आप और प्रॉपर सीरियस से काम आगे बढ़ाएंगे। और क्वेश्चन आंसर के लिए बोल रहा हूं थोड़ी देर के लिए, अभी एक मिनट, एक मिनट, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है अभी, थोड़ी देर में मैं इसको लगा देता हूं। अभी आप क्वेश्चन आंसर पूछ सकते हैं, प्लीज टेल मी। किसी को भी कोई भी क्वेश्चन आंसर है आप पूछ सकता है, बोल के भी बोल सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ है नहीं, don't worry.
Hello, good evening sir.
Yes sir, good evening, very happy good evening.
Sir वो लेवल थ्री का क्या फीस है? Thirty five thousand पर सब्जेक्ट।
पर सब्जेक्ट थर्टी फाइव थाउजेंड, समझो आपको RT में लेवल थ्री करना है तो आपको पैंतीस हजार रुपया A S N T dot O R G में आपको दीपेश पटेल को कांटेक्ट करेंगे, आपको कैसे फॉर्म भरना है वो भी आपको गाइडेंस करेंगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है।
Okay sir.
तो आप है ना एक काम कर सकते हैं,
सर वो यस यस
आप है ना कैसे फॉर्म भरना है वो एक फॉर्म यहाँ पे रहेगा, वो फॉर्म आपको सैंपल के तौर पे देगा, मेरा ही फॉर्म है वो, मेरा ही फॉर्म का सैंपल आपको दिखाएगा, वैसा मैंने जैसे भरा है वैसे वैसे आपको फॉर्म भर देना है, A S N T dot O R G को सबमिट करना है और आप सबमिट करेंगे तो डेफिनेटली आप,
सर अभी तक अभी तक क्या था, मैं भी थोड़ा फ्री नहीं हो पाया था। अभी से प्रॉपर क्लास अटेंड करता हूँ, फिर इसका लेवल थ्री का फॉर्म डालना है मुझे। और वो विजुअल का सर प्रोसीजर मुझे बनाना है, वो विजुअल का आप प्रोसीजर सर भेजे नहीं, थोड़ा क्या क्या चाहिए प्रोसीजर बनाने के लिए, हमारा रिक्वायरमेंट क्या क्या होता है?
yes thank you very much. देखो विजुअल का प्रोसीजर बनाते हैं तब आपको S N T S N T T C one A twenty twenty के हिसाब से कुछ रिक्वायरमेंट, आपका कंपनी का A S M E section five article nine का जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट दोनों फुलफिल होना चाहिए। और आप एक डेमोस्ट्रेट करेंगे एक प्लेट के अंदर पॉइंट एट एम एम विड्थ का आपको एक डिसकंटिन्यूटी जनरेट करना है और वो प्लेट को परफॉर्म करवाना है। जिसको भी आपको विजुअल का परफॉर्मेंस करवाना है वो बंदे का नाम लिख के फिर उसका एक लाइट इंटेंसिटी रहता है वन थाउजेंड सेवेंटी सिक्स लक्स, वो लाइट इंटेंसिटी रख के वो विजुअल एग्जामिनेशन करवाना है। या तो, अ, डायरेक्ट एग्जामिनेशन आंखों से देखना हो या ल्यूसेंट एग्जामिनेशन हो या इनडायरेक्ट मतलब बोरोस्कोप वाला सिस्टम हो, तो जैसा भी आपको करना है वो प्रोसीजर आप डालेंगे। मैं आपको एक सैंपल प्रोसीजर शेयर करता हूं, आप Definitely okay.
Yes sir.
दूसरी बात, मैंने ऐसे सैंपल प्रोसीजर बनाए हैं ताकि अंदर कुछ भी किसी का भी नाम नहीं है, ऊपर आपका कंपनी का नाम चिपका दो, जो भी अंदर चेंज करना है तो ठीक है, अदरवाइज नहीं भी चेंज करेंगे तो एज पर लेटेस्ट कोड के हिसाब से 2020 के हिसाब से, सॉरी 21 के हिसाब से मैंने बनाया है, तो आपको वो सपोर्ट होगा।
Sir सर जैसे अभी hammer test, bend test, leakage test, pneumatic test सब है, तो उसका स्पेक पढ़ना जरूरी है।
हम्म
स्पेक पढ़ के और कोड का एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया जैसे विजुअल का है, आर्टिकल नाइन है, वो पढ़ना है, फिर स्पेक पढ़ना है। जैसे हम खुद वो वो वाला विजुअल टेस्ट नहीं जो हम प्रोसीजर में हमको मिलता है, कोई जॉब स्टार्ट करते हैं ना तो प्रोसीजर में हमको जो अपना मिल गया है तो वो उसको कैसे बनाना है, स्पेक को जो आता है अपना रिक्वायरमेंट प्रोसीजर जो आता है।
क्या क्या किसका प्रोसीजर है? हैमर टेस्ट एक अलग चीज है। हैमर के लिए आपको 250 ग्राम का या 150 ग्राम का हैमर लेना पड़ेगा, वो हैमर चारों डायरेक्शन में आपको एंकर के ऊपर मारना पड़ेगा।
जैसे
वो एंकर, वो हैमर टेस्ट की बात कर रहे हैं।
मे, मेरा कहने का मतलब जैसे हम लोग जो जो भी प्रोसीजर बनाएंगे क्या उसको पहले प्रैक्टिकल करेंगे या हम लोग प्रोफाइल में बना के क्लाइंट को सबमिट करेंगे?
यस, आपको परफॉर्म करना पड़ेगा प्रैक्टिकल। आप बिना परफॉर्म किए कैसे कर सकते हैं?
अच्छा अच्छा।
पहले आपको परफॉर्म करना पड़ेगा, वही आप क्लाइंट को अप्रूव कर सकते हैं।
तो
देखो ऐसा करेंगे, अगर आप परफॉर्म ही नहीं करेंगे, प्रोटोकॉल ही नहीं बनाएंगे, तो आपको, हाँ कंपनी नया है तब, अगर पुराना कंपनी हो गया है तब तो ऑलरेडी परफॉर्म किया होगा, उसके पास ऑलरेडी प्रोसीजर होगा, तो वो आप यूज कर सकते हैं डेफिनेटली।
यस यस ओके, उसी को कॉपी पेस्ट करना है।
लेकिन आपको अगर नया कंपनी है तो आपको नया परफॉर्म करना पड़ेगा, डेमोस्ट्रेट करना पड़ेगा, डेमोस्ट्रेट करके आपको पर करना पड़ेगा, ठीक है।
हम्म, बराबर, thank you sir.
और किसी को कोई डाउट है sir?
Okay.
sir नए लोगों को कैसे NDT level two और लेवल थ्री की सर गाइडेंस थोड़ा बताइए ना।
Sir good evening. Hello sir ji, good evening sir.
Yes sir, good evening.
Sir मैं ये पूछना चाहता था सर, जैसे आपने बताया था अभी कि मेटल के अंदर हेलमेट निकला हुआ था, जैसे अभी RT पे टेस्टिंग हुआ था तो उसमें हेलमेट भी शो किया था, RT के फिल्म में हेलमेट शो करता है क्या सर कभी?
यस, मैं आपको ये भी बोला कि हेलमेट के अंदर मेटल था, हेलमेट शो नहीं करता है, याद रखो। प्लास्टिक को क्या शो करेगा वो, क्योंकि उसका डेंसिटी कम है।
हम्म।
RT फिल्म के अंदर डेंसिटी उसका कम है, सॉरी ये हेलमेट का डेंसिटी प्लास्टिक है, प्लास्टिक का डेंसिटी नहीं है, तो आपको वो दिखेगा नहीं, लेकिन वहां पे आपको फजी इमेज का महसूस होगा। और अगर हेलमेट के अंदर फिलर है तो वो तो दिखाएगा ना, डेफिनेटली दिखाएगा। लेकिन जब हम देखने गए तो पता चला वहां पे हेलमेट भी है। देखिए बात ऐसा है। हेलो, बात समझे सर?
Yes sir.
इसमें देखो मैं इसके लिए लिखा है फैब्रिकेशन एरर, ऐसा लिखा था ना यहाँ पे, किधर भी फैब्रिकेशन एरर ऐसा लिखा है। Disclose the fabrication error, they one of the fabrication error है देखा जाए तो। हेलमेट वहां नहीं रहना चाहिए था, वो तो हमने, वो तो कहाँ पे ये फिल्म के अंदर ये जो फिलर आए वो देखने गए, एक्चुअली है क्या वहां पे, क्या मिला, बहुत सारे हेलमेट्स मिले, कहने का मतलब वो है, ठीक है।
हाँ, विजुअल
तो ये भी आप पकड़ सकते हैं।
ओके।
यस सर, और किसी को कोई डाउट है?
Vishal भाई,
Yes sir, yes sir, please,
यार एक मेरे को ये है क्लैरिफिकेशन चाहिए। जैसा आप अभी बोल रहे हैं ना क्या उसमें जो विजन ये अपने S N T C as per issuing the certificate as per S N T C 1 है, right?
yes please
And the SNTC 1A word mentioned that for the vision test, uh, it should be minimum Jaeger J1, right?
right,
Uh, Jaeger uh, J2.
yes yes yes
But uh, the certificate आप Certificate पे आप मेंशन करते हैं J1.
yes
तो आप आप सेक्शन 5 देखेंगे, सेक्शन 5 आर्टिकल आर्टिकल टी वन ट्वेंटी।
yes, मैं सेक्शन फाइव ओपन करता हूँ, एक मिनट, मैं मैं ओपन करता हूँ, मैं ओपन करता हूँ, आपको ओपन करके दिखाता हूँ, वहां पे लिखा हुआ है लेटेस्ट।
नहीं नहीं, मैं मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, टी वन ट्वेंटी आप देखो ना वो क्या लिखा हुआ है इसमें, टी वन ट्वेंटी क्लॉज ई।
एक मिनट,
जब आप Certificate पे S N T C one A लिखते हैं तो S N T C one A तो जे टू का ही बोल रहा है।
हाँ हाँ, वो तो ये जे टू बोल रहा है, वो तो रिकमेंडेशन कर रहा है, लेकिन जे जे वन डालने में आपको प्रॉब्लम क्या है? अच्छी बात है ना, सुपर है, ये आपने डाला है तो एक मिनट मैं दिखाता हूँ।
नहीं नहीं, नहीं, लेकिन आप डालेंगे तो क्या हिसाब है, सेक्शन 5 भी क्या बोलता है, for those document that directly reference this article for the qualification of NDT personnel, the qualification shall be accordance with the employer written practice which shall be according to one of the following documents.
hmm hmm
जैसे S N T C 1A 2016 edition इसने मेंशन किया है ऐसा,
हम्म हम्म, हम्म। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है ना, देखो जे वन है ना, ये
है ना? नहीं नहीं, एज पर रिटन प्रैक्टिस क्या बोलता है वो, वो मेंशन कर रहा है वो आर्टिकल में।
हाँ रिटर्न, देखो यस, वो जो रिटर्न प्रैक्टिस है sir, yes yes, रिटर्न प्रैक्टिस जो है वो ओनली रिकमेंडेशन करता है कि आपको ऐसा होना चाहिए, बाकी Certificate उसके हिसाब से नहीं देंगे, उसका नाम भी नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन हम लोग ऐसा स्टैंडर्ड से बनाएंगे ताकि सभी कोड अंदर फॉलो हो जाए।
और आप सेक्शन और दूसरी बात, हाँ
देखो यहाँ पे लिखा है ना, physical requirement, person shall have annually vision insurance natural and corrected
नहीं, वो तो आप वो जो विजुअल एग्जामिनेशन का देख रहे हैं ना आर्टिकल 9, लेकिन आप इसमें देखो ना आर्टिकल में सेक्शन 5 का जो है ना आर्टिकल 1 क्लॉज ई देखो, उसमें क्लियरली दिया है S N T C as per S N T C 1।
हाँ यस, हाँ हाँ
अगर तुम ये आर्टिकल रिफर करते हैं और ये कोड आप रिफर करते हैं तो ये डालना चाहिए, क्योंकि आप उसमें मेन, क्योंकि आ, कोई भी अगर समझो कोई रिफर करता है लेवल 3 बाहर से आता है, वो पूछेगा भाई इसमें S N T C 1 ने आपने as per the written practice आपने इशू किया है certificate S N T C one है, इसमें आप लिख भी गए और फिर आप उसमें नियर विजन जे वन मेंशन करते हो, जे इसमें वन किधर दिया हुआ है?
हम्म हम्म। सर मुझे ये बोलिए, हमारा आंखों का नियर विजन है वो कौन डिसाइड करता है? हमारा आंख ही डिसाइड करता है। समझो मैं देख रहा हूं, मुझे जे टू दिख रहा है अच्छे से, तो मैं जे, जे टू डालेगा। अगर मुझे जे वन मिलेगा तो मैं जे वन ही डालेगा। तो फिर वहां पे कंपलसरी हमको जे टू डालने की जरूरत नहीं है। अगर आपको जे फाइव भी मिला ना तो भी आपको जे फाइव ही डालना पड़ेगा, समझे बात? भले ही वो Certificate वैलिड नहीं गिना जाएगा, मिनिमम जे टू चाहिए, ऐसा मिनिमम लिखा है उसने, मैक्सिमम नहीं लिखा है, मिनिमम लिखा। मिनिमम तो मिनिमम जे टू तो होना ही चाहिए। इसका मतलब जे थ्री नहीं होना चाहिए, इसका मतलब जे वन होगा तो चलेगा, डेफिनेटली होगा चलेगा, समझे आप?
J one
यहाँ पे देखो ना मिनिमम लिखा है, मिनिमम का मतलब क्या है कि भाई मिनिमम जे टू होना चाहिए, तो जे थ्री नहीं चलने वाला है, जे वन होगा तो चलेगा, डेफिनेटली चलेगा। इसके लिए मैं बोल रहा हूं कि जनरली अगर आपका आंख अच्छा है तो जे वन ही डालो, वो मोस्ट स्ट्रिंज है, और वो स्ट्रिंज है उसकी वजह से सेक्शन फाइव आर्टिकल नाइन भी फॉलो हो जाता है, वो भी एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया में आ जाएगा। तो बहुत सारे लोग मैंने देखा है लेवल थ्री लोग है ना जे टू डाल देते हैं अंदर। अरे भाई कम से कम कैंडिडेट से आप इतना पैसा ले रहे हैं तो कम से कम जे वन, उसका आंख अच्छा है तो जे वन डाल दो मेरे भाई, मिनिमम तो लिखा है। आप जे वन डाल देंगे तो उसको भी अच्छा रहेगा, उसका आंख स्ट्रांग है, वो प्रो-, प्रो-, भले ही करेक्टेड के बाद भी नेचुरल, नेचुरली नहीं है तो कोई बात नहीं, चश्मा पहन के भी वो तो मिनिमम जे वन तो दिख सकता है ना। तो इसके लिए ये डालेंगे तो वेल एंड गुड, मैं ऐसा मना नहीं कर रहा हूं। अगर आप ज-, समझो मेरा आंख है, वो आप ऐसा बोल रहे हैं कि जे वन नहीं डाल सकते, लेकिन मेरा आंख तो जे वन में ही क्लियर है, तो मेरा आंख है वो जे, मेरा, मेरा आंख है वो जे वन दिख सकता है, तो भी आप जबरदस्ती जे टू नहीं डाल सकते ना सर।
J1 is better than J2.
ये तो एक one of the violation, code का भी वायोलेशन हो जाएगा। इसने तो लिखा है कि मिनिमम जे टू होना चाहिए, तो इसका वर्ड का मीनिंग समझो ऐसा है।
Minimum minimum J2 required.
तो डोंट वरी रिगार्डिंग दिस, आपको जे वन डालना चाहिए अगर आंख अच्छा है तो। और मैं तो ऐसा रिकमेंडेशन करेगा जे वन ही डालो, अगर आंख क्लियर है तो जे वन ही डालो, कोई मसला नहीं है। मैंने बहुत सारे सर्टिफिकेशन ऐसे साइन किए हैं ताकि जे वन ही हो अंदर, जे वन ही डालता हूं। और पहले तो मैं कॉल करके पूछता भी हूं, अदरवाइज अगर ऑफलाइन आता है तब उसको आंख में चेक करवाता हूं, प्रैक्टिकल के लिए जब आता है तभी मैं चेक करवा लेता हूं, भाई तुम्हारा आंख का फिर मेरे को दिखा दे तुम्हारा जे वन है या जे टू है। बहुत सारे लोग बोलते हैं, आज, आज ही भेल का आज का क्वेरी, आज मेरे को भेल से क्वेरी आया, एक दूसरा बंदे ने जे टू डाला था, तो भेल ने लिखा, देखो अभी कंपनी का नाम तो मुझे नहीं बोलना चाहिए था, लेकिन आज ही का क्वेरी है चार बजे का, वो बोलता है सर मेरे Certificate के अंदर जे टू था और, अ, सर जे वन हो सकता है क्या, मुझे आंखों में कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं आपको डॉ-, डॉक्टरी Certificate दिखा सकता हूँ।
हम्म।
उसने डेफिनेटली डॉक्टरी Certificate भेजा और मैंने उसको जे वन करके भेजा, साइन करके स्टैम्प करके।
उसको रिन्यू कर दिया, भले ही दो साल में रिन्यू किया। ओके, अभी कोड बोलता है पांच साल का रिन्यूअल, राइट, फाइव ईयर का रिन्यूअल, फाइव ईयर में आपको रिन्यूअल करना है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप दो महीने में रिन्यूअल नहीं कर सकते। यस कर सकते हैं आप, डेफिनेट मैक्सिमम लिमिट है वो पांच साल मैक्सिमम। आप तीन साल में भी रिन्यूअल कर सकते हैं, दो साल में भी रिन्यूअल कर सकते हैं। उसका दो साल ही शायद हुआ था और मैंने आज रिन्यू करके दिया उसको, सेम Certificate, उसका वैलिडिटी था फिर भी मैंने रिन्यू करके दिया, तो चलेगा, डेफिनेटली चलेगा, there is no any issue.
Okay
Okay आप सर आई थिंक बात समझे कि नहीं समझे सर? एकदम सिंपल है सर।
हाँ लेकिन क्या है ना, <coughs> मैं देखा हूँ काफी Certificate पे ना जे टू ही लिखा हो रहता है as per S N T C one, और मैं कई जन से भी क्लैरिफाई किया तो वो बोलते हैं आप सेक्शन फाइव आर्टिकल वन देखो उसमें क्या लिखा हुआ है।
yes वो तो मिनिमम लिखा है, उसको भी सर दिखाइए आप।
तो अभी मैं ना ये क्या ना ये जो एसमी है ना अभी इन लोग ने दोनों ये एस एन टी सी वन भी है, ये इसका बोलते हैं अमेरिकन ये एस एन टी का और ये सेक्शन फाइव वो भी उन लोग का ही है।
हाँ
इन लोग दोनों में कंफ्यूजन कर दिया।
यस,
लेकिन आप उसमें आर्टिकल वन में देखोगे ना तो उसमें लिखा है कि S N T C one one A follow करो, उसमें जो दे रहा है वो फॉलो करो, और हम उसमें Certificate में मेंशन करते हैं कि हाँ मिनिमम बोले तो कम से कम होना चाहिए।
तो उसका भी हम फॉलो करेंगे सर, समझो हम ए ए यस मिनिमम मतलब कम से कम इतना होना चाहिए, इसका मतलब J one is well and good, ये तो बात अच्छी है ना।
हाँ कम से कम कम से हाँ ओके।
ओके, और किसी को कोई डाउट है सर? हेलो,
हाय सर।
हाँ yes sir,
सर मेरा नाम संजू कुलकर्णी है, आज ही मैं नया ज्वाइनिंग हुआ है।
yes sir, please tell me.
अ, नहीं सर, ये अभी मेरा ये लेवल टू के लिए मैंने अप्लाई किया था, आज से मेरा क्लास चालू। एवरी डे एट थर्टी को रहेगा ना सर चालू अपना?
Okay yes, daily eight thirty को क्लास स्टार्ट होगा और कोई भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, डेली एट थर्टी।
बस।
और इसमें मैं बहुत सारा सिखाएगा, समझाएगा और आपको इतना Knowledge गेन होगा। थ्री इडियट्स बन जाओ मेरे भाई, ज्वाइन Knowledge के लिए आप थ्री इडियट बन जाओ। कोई भी क्लास में घुसो और बैठ जाओ, अगर हमारा फील्ड का है तो समझ लो, सीख लो, आपको बहुत फायदा करेगा। आज नहीं तो कल फायदा करेगा, कल नहीं तो दो साल के बाद आपको फायदा ही होने वाला है,
Okay sir, okay, thank you.
ठीक है ना। एट थर्टी डेली टाइम, खाली एक सोमवार को मेरा छुट्टी है तो सोमवार को मुझे छुट्टी दीजिएगा, सोमवार को जो है वो मैं रेस्ट लेगा, ठीक है।
Okay.
सैटरडे इसके लिए मैंने रेस्ट नहीं किया क्योंकि सोम, अ, सैटरडे के दिन डेली प्रैक्टिकल चलता है, जिस जो भी प्रैक्टिकल करना चाहता है। अरे यहाँ पे बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट हमने एक सेट, सेट किया है और यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं, प्रैक्टिकल करते हैं और सिखाते हैं और जाते हैं। मेरे को तो, मैं आपको रियल बोलता हूँ, ऑफलाइन में बहुत सारे लोगों का हमको नाम ही पता नहीं है, सिंपल बात।
Yes sir.
हाँ, कुछ, कुछ लोगों का नाम शायद पता है, कुछ किसी का तो हमको नाम भी पता नहीं, फोन नंबर वोन नंबर हम कुछ लेते नहीं है, then don't worry regarding this कि आप फोन नंबर ले लेंगे फिर कॉल करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है।
Okay.
यहाँ पे सब लोग आते हैं, सब लोग जाते हैं, अपने हिसाब से समझ के सीख के जाते हैं और मैं ही प्रैक्टिकल करवाता हूँ, ठीक है।
ओके।
अच्छा Vishal भाई, आ, मैं ये पूछ रहा था, अगर समझो अभी लेवल थ्री है तो लेवल थ्री के रिन्यूअल के लिए आप लोगों को ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स चाहिए, तो मैं क्या बोल रहा था, आप लोग जैसा अभी मैं भी कुछ अटेंड करता हूँ यहाँ पे, आ, ये के
यस सर। हाँ हाँ। यस। हम्म, हाँ उसका पॉइंट मिलेगा, मैं आपको सेट करके देगा, don't worry.
so I want the refresher certificate something like that, किसी VT में।
Yes, मैं मैं आपको देगा, ठीक है।
हाँ,
यस सर।
and tell me what are your charges for that. हाँ,
है कुछ चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट। आप आओ लेके जाओ, खाली मुझे कुछ आपका Photo और आपका CV वगैरह पहुंचा दो बस। आपका CV क्योंकि मेरे रिकॉर्ड के लिए खाली CV आप पहुंचा दो और आपको Passport Size का Photo पहुंचा दो, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको देगा, कोई don't worry, पैसे का कोई टेंशन नहीं है, ठीक है।
कोरियर कोरियर ना?
हाँ कुरियर, कुरियर मतलब गल्फ कंट्री में रहेगा कुरियर, तो उसका तीन सौ रुपया आपको देना पड़ेगा। वो जो तीन सौ रुपया सऊदी अरबिया के लिए,
नहीं नहीं नहीं, मैं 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 इंडिया में ही मंगा लूंगा ना उसका, Bombay में।
हाँ इंडिया में मंगा लेंगे तो free of cost, don't worry, ठीक है।
हाँ हाँ,
Sir
okay, thank you thank you.
Welcome sir, welcome. Okay yes sir, good evening.
good evening sir. Sir मैं मेरा रिज्यूम थोड़ा चेक कर लीजिए सर प्लीज, इसीलिए मैं इस पे बोल रहा हूँ, मुझे बहुत जरूरी है सर कसम से।
हाँ वो मेरे मेरे को मेरे माइंड में है। अरे यार इसको रिकॉर्ड पटल पे मत डालिए प्लीज, मैं आपका रिज्यूम देखता हूँ और आपका सेटअप करवाता हूँ, don't worry.
Okay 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 sir, thank you.
Okay, और किसी को कोई डाउट है?
Vishal sir,
Yes sir, yes Sachin sir.
Sir मैंने आपको मैं वो हाइड्रो के लिए Photo भेजा था, देखे दिए वो पेंटिंग कंडीशन में आज।
हाँ वो देखो, आप हाइड्रो अगर करते हैं, पेंटिंग हो गया है तो मिनिमम जो आपका जॉइंट है वो क्लीन होना चाहिए, वायर ब्रश से आपको क्लीन करवाना पड़ेगा।
हाँ।
ओके, अभी दूसरी बात, सिंपल उसका एग्जांपल मैं आप मेंटेनेंस से दे रहा हूँ।
हाँ।
चलो मैं एक मेंटेनेंस परफॉर्म करने गया, तो मेंटेनेंस में जब हाइड्रो होता है तो इसका मतलब मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में जब हम जाते हैं, वो प्लांट तो पहले से तो रस्टिंग हो ही चुका है, लेकिन प्लांट पहले से तो पेंट हुआ होगा, तो इसका मतलब क्या है, पेंट में हम लोग हाइड्रो नहीं कर सकते? ऐसा नहीं है, पेंट के ऊपर भी हम हाइड्रो कर सकते हैं। याद रखो, अगर आपकी कंपनी में थोड़ा प्रोसेस पहले से चला गया है तो एनसीआर वगैरह डाल के चलाओ, बाकी आप पेंटिंग हो गया है तो जॉइंट को पहले क्लीन कराओ और जॉइंट थ्रूली क्लीन होना चाहिए, उसमें कोई कोटिंग नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप हाइड्रो परफॉर्म करो, एक्सेप्ट करो, no problem.
Okay sir, okay, thank you very much.
Okay, welcome sir.
Okay
Okay, और किसी को कोई डाउट है sir? Hello hello,
sir, Sachin बोल रहा हूँ। ये मुझे मुझे ये बेसिक समझिए ना, वन नाइनटी टू I R one ninety two और कोबाल्ट सिक्सटी में बेसिक डिफरेंस क्या है?
yes Sachin sir, yes sir.
अपन कब ये वन नाइनटी टू यूज करते हैं और सिक्सटी कब यूज करते हैं?
कोबाल्ट 60 है वो देखो उसका पूरा चैप्टर है, वो चैप्टर मैं आपको दिखाता हूँ। वो चैप्टर आएगा यहाँ पे एक्सरे जनरेशन में, और उसका हाफ लाइफ कहाँ गया, हाफ लाइफ, हाफ लाइफ, हाँ यहाँ पे चैप्टर नंबर 4। वो दोनों चैप्टर में मैं आपको एकदम डेप्थ में बारीकाई से उसका परमाणु का एटम जो है उसका अरेंजमेंट से एफसीसी बीसीसी स्ट्रक्चर कैसा होता है वहां से लेके ए टू जेड आप 3 दिन रुक जाइए, उसमें पूरा का पूरा कब कोबाल्ट यूज करना है कब इरिडियम यूज करना है वो आपको पूरा का पूरा। आजकल मार्केट में सीजियम भी आ गया है, ठीक है ना, वो भी आजकल दो, दो तो तीन तीन मीटर रेडियस में हम लोग आजकल RT करते हैं कॉइल का, तो वो भी हम क्यों करते हैं, उसका रेडिएशन इतना फैलता क्यों नहीं है, वो सब चीज भी मैं यहाँ पे आपको समझाएगा, बहुत अच्छे से समझाएगा। इसका रिकॉर्डिंग ऑलरेडी हुआ है, अगर आपको पुराना रिकॉर्डिंग चाहिए तो आप दीपेश से ले लीजिए, अदरवाइज आप 2-3 दिन रुक सकते हैं, तो ये चैप्टर आएगा तब मैं पूरा का पूरा ए टू जेड समझाएगा कि कोबाल्ट 60 का हाफ लाइफ क्या है, कोबाल्ट 60 कब यूज किया जाता है, वो कितना स्ट्रेंथ वाला है, इरिडियम कितना है, इरिडियम 192 कितना काम का है, कौन चीज कितना हाफ लाइफ की वजह से किसको जल्दी यूज करना चाहिए। कभी कभी आपको बीआरसी है वो कोबाल्ट, कोबाल्ट 60 वो 10 क्यूरी में ही देता है, 10 क्यूरी या 50 क्यूरी में देता है, तो वो जल्दी यूज करने के लिए जो भी है व्हाटएवर वो मैं आपको उस टाइम पे समझाएगा ये चैप्टर में, ठीक है। आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। इसको एक 10 मिनट में या 5 मिनट में समझाएगा तो शायद आपको भी ऊपर से जाएगा और वो टाइम वेस्टिंग होगा, समझे आप?
Okay sir, okay sir, okay okay sir, okay noted, thank you sir.
okay Okay welcome. और किसी को कोई डाउट है सर? तो हम लोग सेशन को क्लोज करते हैं
सर डेली क्लास चलेगा ना?
डेली 8:30 को।
जैसे previous class यूपी वगैरह सर छूट गया है, उस क्लास को भी कवर कीजिएगा ना सर।
Good night sir, good night.
अरे पर सब सब ए टू जेड, अरे किसी को नहीं छोड़ना है। आजकल हमको पूरा फुल को फुल फिनिश करना है। पुराना क्लास का भी अगर रिकॉर्डिंग हुआ है उसका चाहिए तो आप दीपेश से ले लीजिए, ये दीपेश का नंबर है eight one double five, eight one double फाइव।
sir मैं खरीदा हुआ हूँ सर, पेन ड्राइव मैंने लिया हुआ है आपसे, बट उस पर थोड़ा ज़्यादा फोकस नहीं कर पाता हूँ, लेकिन कोशिश करूंगा सर आपका लाइव क्लास को पकड़ के उसको कवर करने के लिए सर। बाकी अगर कुछ डाउट रहेगा तो देख।
यस, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। पेन ड्राइव ले लिया तो और क्या चाहिए आपको? आप तो यार बड़ा कितने सारे वीडियो आपके पास आ गया है, अभी तो क्या करिए, खाली देख लीजिए खलास। अगर टाइम नहीं मिलता तो इसमें 8:30 को डेली ज्वाइन होते रहिए, आप 8:30 को आपको सब चीज मिल जाएगा, ठीक है।
सर आप ट्रेनिंग के लिए बोल रहे हैं, लेकिन सर किस लोकेशन पे, एड्रेस क्या रहेगा क्या?
ओके, Surat लोकेशन, ठीक है, Surat लोकेशन में ये ट्रेनिंग आपको चाहिए तो ये मेरा नंबर में आपको हाई सेंड करिए, मैं आपको लाइव लोकेशन शेयर करता हूं अभी। अदरवाइज आप लोग ये दीपेश को भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ये दीपेश है वो भी आपको ये जो लिंक डेली डालता है ना, जो डेली इंफॉर्मेशन जो आपको डाल रहा है, ये बहुत सारे पीडीएफ डालता है, बहुत सारा इंफॉर्मेशन डालता है, उसी से आप लोकेशन ले लीजिए, वो भी आपको लोकेशन दे देगा, वरना मुझसे भी कांटेक्ट करिए। Surat में मोटा वराछा रेलवे स्टेशन के जस्ट बगल में है, ठीक है। आप आएंगे तो रहने का भी यहाँ पे सुविधाएं है, कोई फीस नहीं है, आप आ जाओ बस।
हेलो।
थैंक यू सर, आएंगे कल सर।
हेलो।
Okay sir, thank you very much. Yes sir, yes sir,
Hello hello sir. Sir ये Certificate मिलेगा लेवल टू का खत्म हो जाने के बाद?
मिलेगा ना, इंफॉर्मेशन होगा आपको, जन आप एग्जाम देंगे तो मिलेगा, सब मिलेगा।
तो मतलब वो एग्जाम एग्जाम सब कहाँ से, उसके लिए क्या करना पड़ेगा?
आ, आप Surat में आ जाइए, ठीक है।
हाँ वाह।
आप दो दो तो एग्जाम ऑनलाइन दे सकते हैं, मेरे पास गूगल फॉर्म है, दो एग्जाम ऑनलाइन दे सकते हैं, बाकी प्रैक्टिकल के लिए आपको यहाँ पे आना पड़ेगा।
अच्छा ठीक है। और वो सर एग्जाम कब रहता है, मतलब कभी भी दे सकते हैं?
आप रेडी है तब मैं यहाँ पे, आप आए, आप बोलेंगे मैं रेडी, तो मैं यहाँ पे पेपर दे देता हूँ, इसमें क्या है।
नहीं उसका नहीं, वो ऑनलाइन वाला वो सर।
ऑनलाइन वाला आप बोलेंगे कि मैं रेडी हूँ तो अभी पेपर भेज देता हूँ।
सर
आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, आप ट्रेनिंग पुराना ट्रेनिंग कवर कर लिया है तो इसमें मैं आपको दे देगा, इसमें कोई चालू है तो फिर आप रुक जाइए, आप RT पूरा फिनिश कर लीजिए, बाद में RT का एग्जाम दीजिए, तो आपको एक इन्फॉर्मेशन मिलेगा, ठीक है ना, बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, उसके बाद में एग्जाम दीजिए, ठीक है, डोंट वरी।
नहीं सर अभी तो ये चालू ही किया है। ठीक।
सर एक और क्वेश्चन है sir.
Yes sir,
Sir CBT Aramco का सर प्रिपरेशन या उसके लिए कुछ ट्रेनिंग या इस तरीके के मतलब आप लोग।
yes, इसका भी ट्रेनिंग हो रहा, इसका भी हम लोग ट्रेनिंग करवाते हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप आइए, सीबीटी का प्रिपरेशन करिए और जाइए। हाँ, मुझे खाली बोल के आइए कि मैं सीबीटी के लिए आ रहा हूँ, ताकि मैं दो तीन यहाँ पे ग्रुप है उसमें शेयर कर देता हूँ। सीबीटी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, अगर दस लोग होंगे तो मैं सीबीटी करवाएगा, क्योंकि ये ना <coughs> इसमें ऐसा है, यहाँ पे ऑलरेडी बहुत रश रहता है अभी इंडस्ट्री यहाँ पे, ठीक है। तो मुझे खाली बोल दीजिए कि हम मैं आ रहा हूँ ये तारीख में, अगर सेट हो सकता है तो मैं यहाँ पे बाकी लोगों को बोल देता हूँ। दस बार यहाँ पे होते ही बहुत सारे ये NDT करने वाले लोग ही बोल देते हैं हाँ हम भी कर लेंगे, तो उसको दस को बिठा देंगे और उसका सीबीटी का स्टार्ट कर देंगे। सीबीटी समझाने के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो समझाने के लिए मुझे मिनिमम मिनिमम वन मंथ चाहिए, डेली का थ्री आवर्स, डेली थ्री आवर्स का, डेली थ्री आवर्स मुझे मिनिमम वन मंथ समझाने तक चाहिए।
हाँ।
तो डेली अगर आप थ्री मंथ यहाँ सॉरी थ्री आवर्स पढ़ते हैं तो वन मंथ आप पकड़ लीजिए, वन मंथ आपको यहाँ रुकना है और आप पढ़ के सीबीटी क्लियर करके जाइए, ठीक है। नॉट क्लियर, क्योंकि वो तो आपका सीबीटी तभी आपको क्लियर होगा जब आप कोई कंपनी आरामको में सिलेक्ट होते हैं। आरामको में सिलेक्ट होते हैं तभी आपका सेप नंबर जनरेट होगा और सेप नंबर आपको मिलेगा। तो मैं यहाँ पे एक वेबसाइट दिखाएगा, वो सेप नंबर पे आप अप्लाई करिए और सीधा सीबीटी का एक फॉर्म खुलेगा, उसमें डेट वगैरह टाइम रहेगा, वो सब चीज भर दीजिए। तो वो डेट पे आपको वो लोकेशन पे, लोकेशन भी खुलेगा, लोकेशन भी सिलेक्ट करना रहेगा, वो लोकेशन पे आप जाइए और एग्जाम दीजिए, ठीक है। उसका forty seven dollar, forty seven USD उसका चार्ज है। किसका? आरामको का चार्ज है, हमारा कोई नहीं चार्ज है, ठीक है। हमारा इसमें मत घुसाइए, आरामको, आरामको का चार्ज है फोर्टी सेवन डॉलर का सीबीटी का। तो फोर्टी सेवन डॉलर आपको उसी को पे करना है और वो वेबसाइट के अंदर ही पे करिए और सीधा लोकेशन सिलेक्ट करिए और एग्जाम देने चाहिए, ठीक है।
और किसी को कोई डाउट है? Okay, thank you very much. मैं आशा करता हूं आप लोग सही रहेंगे, घर के साथ फैमिली के साथ अच्छे रहिए और कल वापस ज्वाइन करिए। और ये दीपेश पटेल आपको कल लिंक भेज देगा और आप कल हम लोग आगे बढ़ाएंगे। बाकी दिन में भी कल लंच में भी होगा और लंच में 11 बजे होगा और 11 बजे भी आपको ज्वाइन होना है तो हो गए तो हो सकते हैं। कल 11 बजे हम लोग MT या PT का एक सेशन करेंगे, ठीक है। पेनेट्रेंट टेस्ट का चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट करेंगे। बाकी नाइट में तो RT चलेगा ही चलेगा, दिन में जो है PT चलेगा, ठीक है। बाकी जो PT लोग ऐसा बोल रहे हैं कि मेरे को जॉब में जाना है तो PT में कैसा करेगा, तो वो नाइट में भी आएगा, 8:30 को भी वो आने वाला है। RT फिनिश होगा तो उसके बाद MT आएगा, MT के बाद PT आएगा, PT के बाद UT आएगा, ठीक है। डोंट वरी, यहाँ पे सब चीज है, सब जगह जगह आते हैं। Okay, thank you very much. अभी मैं सेशन को क्लोज करता हूं। आशा करता हूं आपको सब चीज अच्छा सीखने को मिलेगा।
Good night sir.
Good night, take care, thank you very much.
Thank you sir.
Good night sir, good night.